होगी हर मंजिल हासिल, तू चलने की कोशिश तो कर। होगी हर मंजिल हासिल, तू चलने की कोशिश तो कर। जीत मिलेगी हर जंग में, तू एसआई की तैयारी तो कर। नमस्कार, मैं मिथुन यादव, आप सबों का ऐसा आज के गाइस एसआई के सेशन में Competition Community पर सबों का स्वागत करूंगा तहे दिल से, ठीक है। चलिए आज के सेशन में गाइस सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक बात करें अर्थमेटिक के सीरीज में, वो होगा हमारा percentage. क्लियर है? Percentage की गाइस शुरुआत करते हैं। बहुत ही खूबसूरत उम्दा सा टॉपिक है और इस टॉपिक को गाइस याद रखिएगा, ये वो टॉपिक है जो आपकी अर्थमेटिक को डिसाइड करेगा कि आपको किस ओर लेके जाना है। मैं दो पहले दो टॉपिक का नाम ले चुका हूं, एक ऐसे एक रेशियो एंड प्रपोर्शन और दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा आपका क्या, जिस टॉपिक का नाम है percentage. अगर ये दो टॉपिक पर कमांड है गाइस तो अर्थमेटिक में आप खेलोगे, याद रखिएगा। आप जिधर मोड़ना चाहोगे उधर लेके जाओगे, याद रखिए। आप एक्स वाई सब भूल जाओगे। बस ये दो टॉपिक का इस्तेमाल मैं ज्यादा से ज्यादा करने की कोशिश करूंगा, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं एसआई। अगर एस, सॉरी एसआई के सीरीज में percentage की शुरुआत करते हैं। Percentage जैसे पढ़ लेंगे उसके बाद आपको प्रॉफिट लॉस डिस्काउंट सब कुछ क्लियर हो जाएगी। और इसके बाद हम लोग जैसे प्रॉफिट लॉस पढ़ते हैं उसके बाद एसआई सी आई पढ़ा दूंगा, क्योंकि ये सब percentage का क्या है गाइस इस्तेमाल होने वाली टॉपिक है, ठीक। जल्दी से बराबर से गाइस पेन को भी उठा लीजिए आप, ताबड़तोड़ बैटिंग करेंगे आज के सेशन में और एक खूबसूरत अंदाज में शुरू करेंगे, ठीक है। सबसे पहले गाइस नाम लिखते हैं, percentage है क्या देखते हैं, इसकी मीनिंग को समझते हैं, उसके बाद कुछ कुछ जो इंपॉर्टेंट fraction है उस पर हम बात करेंगे, ठीक है। सर पढ़ने क्या जा रहे हैं, हम बोले percentage. Percentage सर percentage के बारे में क्या जानते हो? हम बोले देखिए दो वर्ड से मिलकर बना गया, ध्यान से देखिएगा यहां पर, ठीक है। दो वर्ड, क्या दो वर्ड मिला सर? पर जोड़ सेंट। सर सेंट का मतलब समझ में आता है, हम बोले क्या सर सेंट का मतलब होता है हंड्रेड। क्या जैसे कोई बैट्समैन सेंचुरी मार देता है मतलब वो हंड्रेड बना दिया, समझ में आया कि नहीं सर? <coughs> सेंट सॉरी सेंट का मतलब होता है हंड्रेड। इसका मतलब सर क्या होता है बोलोगे? हम बोले हाँ, इसका मतलब होता है गाइस पर हंड्रेड। क्लियर है? पर हंड्रेड। इसका मतलब सर percentage का मीनिंग क्या समझा आपने? पर हंड्रेड। सिंपल भाषा में समझा रहा हूं सर। इसका न्यूमरल फॉर्म क्या होगा? हम बोले वन अपन क्या हंड्रेड, ठीक है। चलिए percentage को सर कौन सी साइन से दिखाया जाता है? Percentage का साइन जो है मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूं। इसका मतलब ध्यान रखिए, आज के बाद अगर percentage कोई वर्ड दिखेगा इस तो याद रखिए उसका मतलब होगा वन अपन हंड्रेड। समझ आया कि नहीं? Percentage कहीं दिख जाए तो वन अपन हंड्रेड, इससे ज्यादा आप कुछ मत समझिएगा, ठीक है। तो सर percentage क्लियर हो गया? हम बोले हाँ एकदम क्लियर हो गया, ठीक है। तो एग्जाम्पल लेते हैं, क्योंकि शॉर्ट एंड स्वीट में थ्योरी आपको क्लियर करूंगा, सीधा सीधा एमसीक्यू की ओर मूव करेंगे और ताबड़तोड़ बैटिंग करना पड़ेगा आज, ठीक है। आज हम टी ट्वेंटी खेलेंगे, ठीक है। चलिए जैसे सर हम बीस परसेंट की बात करूं, हम बोले हम बात करो सर, एक बात बोले, हम बोले क्या ये percentage का मतलब आपने बोला क्या वन अपन हंड्रेड से इंटू कर दो, तो ये बीस गुने एक बटे क्या हो जाएगा सौ से गुना कर दो। बात समझ आया कि नहीं सर? कैंसिल करूं पांच बार में, हम बोले कर दीजिए। इसका मतलब सर ये एक बटे क्या दिख रहा है पांच। तब मेरा सवाल होगा आपसे क्या, एक मिनट सर ये 20 परसेंट को ही आप एक बटे पांच लिखे, हम बोले हाँ। सर इसकी दोनों का मतलब सेम होता है, हम बोले मतलब सेम होता है लेकिन लिखने का दोनों का तरीका अलग होता है। सर ये क्या है? हम बोले दोस्त ये हमारा percentage वैल्यू है। क्या ये हमारा, ये हमारा है सर percentage वैल्यू। बहुत बढ़िया सर, ये क्या होगा बोलोगे क्या? हम बोले क्या दिख रहा है आपको? पी वाई क्यू के फॉर्म में, मतलब सर ये भिन्न है, ठीक है। तो ये भिन्न को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? fraction, हिंदी में भिन्न। तो ये है fraction वैल्यू। क्लियर है गाइज? तो सर यहाँ पे दो तरह की वैल्यू मिला। हम बोले क्या क्या सर? एक percentage वैल्यू और एक fraction वैल्यू। तब मैं आपसे पूछूं सवाल कि सर आप बताओ कि percentage से fraction में आप कैसे चले गए? तब आप बोलोगे सर कुछ नहीं किए थे, सौ से भाग दिए थे। क्या किए थे? सौ से भाग दिए थे वापस, है ना। तो सर ये हम क्या किए, सुनो, percentage से fraction में जाना होगा तो क्या करोगे दोस्त? सौ से भाग दोगे। फिर आपसे मैं बोलना चाहता हूँ वापस अगर आओगे तो क्या करोगे? अरे सर एक बटे पांच को सौ से गुना कर देंगे बीस परसेंट मिल जाएगा, मतलब इंटू क्या करना पड़ेगा? हंड्रेड। तो एक बात दिमाग में छाप लीजिए, सर percentage से fraction जाऊंगा तो क्या करना पड़ेगा? डिवाइड करना पड़ेगा सौ से। व्हाट, वापस आना पड़ेगा तो fraction से percentage में सर इंटू करेंगे कितना? हंड्रेड का। बात क्लियर हुआ क्या? शॉर्ट एंड स्वीट में हम बात कर लिए, बहुत बढ़िया। आइए, तो सबसे इंपॉर्टेंट यही तो है पूरी अर्थमेटिक के दौरान याद रखिएगा, percentage से fraction में जाना, fraction से percentage में आना, ये आपका लगा रहेगा। तो सर क्या करेंगे, आइए इसको यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाफट से, आगे बात कर लेता हूँ। चलिए ताबड़तोड़ बैटिंग करते हैं। सर क्या है देखिए, हम बोले एक चीज बताओ तो बात तो क्लियर हो गया? हम बोले हाँ सर क्लियर हो गया। तो इसका मतलब फ्रैक्शनल वैल्यू निकाल लोगे? हम बोले हाँ निकाल लेंगे। चलिए सर ये वन है तो वन को अगर हंड्रेड से इंटू करो, क्योंकि वन क्या है सर fraction है, पी वाई क्यू का फॉर्म है, मतलब fraction है। तो सर वन का मतलब क्या हो गया? हंड्रेड परसेंट। गाइस अगर आपको तीन दिख जाएगा, अरे सर तीन का मतलब होगा तीन सौ परसेंट, ये कंफर्म हो गया। हम बोले बताओ वन बाई टू का मतलब क्या होगा? आप बोलो सर एक ही बात तो बताए थे, fraction से percentage में जाऊंगा तो इंटू करूंगा सौ का। हम बोले गुड, तो इसका मतलब क्या करोगे sir? One by two into hundred अगर हम करेंगे तो क्या मिल जाएगा सर? ये मिल जाएगा कितना? पचास परसेंट। हम बोले उसी तरीके से एक बटे तीन को अगर क्या करोगे, अरे सर एक बटे तीन को भी सौ से गुना कर देंगे तो ये तीन से डिवाइड करेंगे sir thirty three is to one by कितना? थ्री परसेंट। हम बोले अच्छा एक बात बताओ मुझे, एक बात बताओ क्या, हम बोले सौ से जो इंटू हर बार कर रहे हो आप देख नहीं रहे हो यहाँ पे वन है और हंड्रेड से अगर इंटू हम करेंगे भी तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो, तो सीधे सीधे मन में मान लो कि ऊपर में सौ है यार, क्योंकि आप जब सौ से इंटू करोगे यहाँ पे वन है तो ऊपर में तो हंड्रेड ही होगा। तो आप सीधे सीधे क्या करो, हंड्रेड को डिवाइड कर दो ना। हम बोले अच्छा सही बस, बस बात तो सही बोले। हम बोले वन बाई फोर मतलब चार से किसको भाग दोगे सर मन में हंड्रेड को, तो चार से भाग दो कितना हो जाएगा सर ये पच्चीस परसेंट होगा। हम बोले बहुत बढ़िया, एक बटे एक बटे पांच का मतलब सर सौ को पांच से भाग दो। हम बोले हाँ बताओ बाबू कितना हो जाएगा सर ये बीस परसेंट होगा। बात क्लियर हुआ क्या? हम बोले बहुत बढ़िया सर, देखते रहिए बस आप। अबे ये मैं चाहूंगा तो मैं आपको एक टेबल के फॉर्म में दे सकता हूँ, लेकिन आया कहां से इस बात का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ठीक है दोस्त। चलिए सर ये वन बाई सिक्स का मतलब हम बोले सौ, सौ को भाग दो छह से तो सर सोलह छह छियानवे बच गया चार, चार को अगर भाग दोगे छह से तो क्या बचेगा दो बटे कितना तीन परसेंट। मतलब सर निकालना तो हम समझ में आ गया हमको, सर निकाल लूंगा कोई दिक्कत नहीं, कोई भी बड़ी से बड़ी वैल्यू दोगे तो मैं किसी का fraction से निकालने का क्षमता रखते हैं। बात समझ में आ गया कि नहीं? हाँ सर समझ में आ गया। चलो इसको आप प्रोसेस समझ में आ गया, हम बोले स्क्रीनशॉट लीजिए और आगे बढ़िए, ठीक है।
तो निकालना सीख गए, कभी नई वैल्यू अगर दे दिया, मान लो एग्जांपल सर एक बटे ग्यारह, हम बोले कोई नहीं, सौ को ग्यारह से भाग दो, सर नौ बार में जाएगा ग्यारह निन्यानवे, बच गया एक, एक बटे कितना हो जाएगा ग्यारह परसेंट, ठीक है। तो ये अब प्रोसेस में आ गया, हम बोले हाँ सर प्रोसेस में आ गया, हम बोले ठीक है, आइए आपको टेबल में समझाता हूँ सर क्या है प्रोसेस, ठीक है। देखिए यहाँ पे ये पूरी खूबसूरत तरीके से दिख रहा है कि नहीं, हम बोले हाँ सर दिख रहा है। अब मैं आपको याद करा दूंगा यहीं पर क्लास में, क्लास में मेरे साथ याद करो गाइज। चलिए बात करते हैं। देखिए सर एक का मतलब hundred percent, one by two का मतलब fifty percent, one by three का मतलब thirty three to one by three, one by four का मतलब twenty five, one by five का मतलब ट्वेंटी। सर ये याद हो गया, हम बोले याद हो गया, डन। चलो आप सुनो, रटना मत। एक बटे छः का मतलब सर सोलह परसेंट समथिंग, बहुत बढ़िया, और एक बटे सोलह का मतलब सर छः परसेंट समथिंग, सर इसका अपोजिट हुआ है, याद हो गया। हम बोले इसका मतलब क्या समझे सर, छः बदल गया सोलह में और सोलह बदल गया छः में, बात सब क्लियर हुआ। रटना मत ना, रटने नहीं दूंगा। क्या बोलो सर, छह परसेंट समथिंग दिखेगा मतलब एक बटे सोलह, और सोलह परसेंट समथिंग दिखेगा मतलब सर एक बटे छह, याद हो गया। हम बोले हाँ। चलो एक बटे सात का मतलब चौदह परसेंट समथिंग, और सर यहाँ पर देखिए एक बटे चौदह का मतलब सात परसेंट समथिंग, सर भी उल्टा हो गया। हम बोले क्या, सात बदल गया चौदह में, चौदह बदल गया सात में, पहले छह बदल गया था सोलह में, सोलह बदल गया था छह में, मतलब सेवन परसेंट समथिंग मतलब एक बटे चौदह, चौदह परसेंट समथिंग मतलब एक बटे सात, याद हो गया। हम बोला याद हो गया। ये समथिंग वाला बात भूल जाएंगे यार, क्या मतलब है, उसकी काम हम याद रख लेंगे। सर एक बटे आठ मतलब बारह परसेंट बदल गया और बारह बदल गया आठ परसेंट में, सर याद हो गया। हम बोले याद हो गया, आठ बारह में, बारह आठ में, फिर अभी रिपीट करो, छह बदल गया सोलह में, सोलह बदल गया छह में, सर सात बदल गया चौदह में, चौदह बदल गया सात में, और आठ बदल गया बारह में, और बारह बदल गया आठ में। बात क्लियर है? चलो देख लो सर, नौ बदल गया ग्यारह में, बहु ग्यारह बदल गया नौ में, बोलो याद हो गया सर, नौ बदल गया ग्यारह में, ग्यारह हो गया नौ में, गुड, इतना याद हो गया। हाँ बाकी सब चीजें एक बार देख लीजिएगा आप, क्योंकि जैसा है कि मैं जितना प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से है उतना बात करूंगा, ठीक है। जब मेंस की कोर्स लाएंगे तो इसको काफी डिटेल बताऊंगा, लेकिन ऐसा है कि प्रीलिम्स में इसकी जरूरत उतना है नहीं, क्लियर है। इसको मैं एक बार रफ करता हूं, आप स्क्रीनशॉट फटाफट से ले लीजिए, ठीक है दोस्त। इससे बाहर fraction आपको जरूरत नहीं पड़ेगा, ध्यान रखिएगा, ठीक। चलो ठीक, अगर सब भूल गए तो सुनो, आप कई बच्चे दिमाग में आ रहा हो सर अगर ये मान लो fraction हमको दिखा, इसको हम भूल गए तो क्या करेंगे, हम बोले एक मिनट आपको समझाता हूँ, चलो यहाँ पे ध्यान से सुनिएगा। अगर मान लीजिएगा इच समझिएगा सर ये eight is to one by three percent है सर, इसको हम पर इसका fraction वैल्यू हम भूल गए, हम बोले तो हम रटने कहाँ बोल रहे हैं आपको दोस्त, निकाल लो ना। कैसे निकालूंगा सर, आठ गुने तीन चौबीस प्लस एक कितना हो जाएगा पच्चीस, पच्चीस बटे कितना तीन, और ये percentage के गाइज percentage देखते ही मन में क्या करना पड़ता है, सौ से भाग देने का मन करता है या एक बटे सौ से गुना करना पड़ता है, ठीक है। सर पच्चीस चौका कितना होता है सौ, चार तिया कितना होता है बारह, मतलब एक बटे बारह, देख लो याद हो गया कि नहीं हो गया बोलो। अगर गलती से कोई भूल गए तो रटना नहीं है Mithun Sir के क्लास में, याद रखिएगा, रटने दूंगा भी नहीं मैं आपको, ठीक। सर एक चीज बताइए, सोलह से दो बटे तीन परसेंट का fraction बोलो, हम तो भूल गए, हम बोले क्या दिक्कत है भूल गए, निकाल लेंगे ना, कैसे, सोलह तीन अड़तालीस प्लस दो कितना हो गया पचास, पचास बटे कितना तीन। सर ये percentage के लिए क्या करते हैं, बोले भूल गए क्या, सौ से भाग देना है या एक बटे सौ से क्या करना है गुना करना है, बात बराबर है, पचास दूनी सौ, तीन दूनी छह, मतलब एक बटे छह, याद किए थे कि नहीं अभी आप। तो गाइस इस तरीके से अगर आपको fraction से जाना percentage में सौ से क्या करना है इंटू करना है, और अगर percentage से fraction जाओगे सौ से भाग देना, बात क्लियर हुआ क्या, डन हुआ गाइस, उम्मीद करते हैं यहां तक क्लियर रहा होगा, ठीक है। चलिए अब मेरी बात सुनिए, कुछ कुछ इंपॉर्टेंट बातें मैं आपसे करना चाहता हूं।
Percentage में याद रखिए दुनिया की हर एक वस्तु अपने आप में सौ परसेंट होता है, इवन आप भी अपने आप में सौ परसेंट हो, ठीक है, हम भी अपने आप में सौ परसेंट है, ठीक है। तो याद रखिए मैं पूरे percentage को सब चीज़ों के सौ मानूंगा, एक्स नहीं सौ, पूरी सौ के साथ हम पूरी चैप्टर खत्म कर दूंगा, ध्यान रखना इस बात को, ठीक है। चलिए अब सर क्या करना है बात समझिएगा, यहाँ तक क्लियर है? हम बोले हाँ क्लियर है। चलिए अब करना क्या है, जितना काम है मुद्दे की वो बात करते हैं। सर मुद्दे की बात यह है कि दो कुछ रूल याद रखिएगा, बहुत ज़्यादा रूल मैं आपको याद करने के सजेशन दूंगा नहीं, क्योंकि मैं ज़्यादा रूल याद कराता नहीं हूँ बच्चों को, बिल्कुल कम रूल से मैं पढ़ाता हूँ, है ना। क्योंकि रूल क्या है, हमारा वे ऑफ थिंकिंग सब कुछ है यार। रूल पे चीज़ें फार्मूले पे कब तक लगाते रहोगे यार आप, नहीं लगाना चाहिए सर, हाँ नहीं लगाना चाहिए। पहला रूल देखिएगा, एक्स का वाई परसेंट जो लिख रहा हूँ मुद्दे का, एक्स का वाई परसेंट कितना होगा, एक्स का वाई परसेंट है क्या होगा, हम बोले कुछ नहीं होगा, इसका मतलब एक्स गुने वाई और बटे क्या हो जाएगा बोलो सौ, ठीक है, बात क्लियर हुआ। एक्स का वाई परसेंट तो सर सौ का दस परसेंट कितना होगा, या एग्जाम्पल ले लीजिए कि सर पाँच हजार, देखिएगा पाँच हजार का बीस परसेंट सर कितना होगा, इससे हम बात हुआ कि नहीं, हम बोले कुछ नहीं करना दोस्त, पांच हजार गुने बीस बटे कितना सौ, बात क्लियर हुआ कि नहीं, हाँ सर क्लियर हो गया ना सर, पांच बार में कटेगा, यहां से आ गया सर एक हजार, बात क्लियर हुआ दोस्त, हम बोले हाँ सर क्लियर हुआ। किसी का कुछ परसेंट बोले तो सीधा सीधा सर अगर एक्स है ना, अगर मान लो चालीस रुपया है उसका दस परसेंट, चालीस गुने दस बटे सौ, सर दो हजार का मान लो पच्चीस परसेंट, दो हजार गुने पच्चीस बटे सौ, मामला क्लियर हुआ। बात समझ आया कि नहीं बताओ, क्लियर हुआ, ठीक है। आइए मेरी बात सुनिए ध्यान से थोड़ा, ठीक है। दूसरा रूल सर, एक्स वाई का कितना परसेंट है, ठीक है, कितना परसेंट है, बात क्लियर हुआ क्या? ये सवाल क्या है सर? हम बोले हाँ ये अलग बात है, दोनों आप लोग को अभी भी सेम लगता होगा ना, ना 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 सेम नहीं है दोस्त, समझो इस बात को, गलत कर जाओगे आप। सर एक्स वाई का कितना परसेंट है, बात क्लियर है। देखो यहाँ पे एक्स वाई का, तो भाई देखो एक्स वाई का कितना परसेंट है, तो जो जो पूछा जाएगा उसको ऊपर रखना, जिसके रिस्पेक्ट में पूछा जाएगा उसको नीचे रखना, गुने क्या करना सौ। सबसे अच्छा एग्जाम्पल दूं क्या, हम बोले टेंथ क्लास का एग्जाम दिए थे कि नहीं, हम बोले हाँ सर दिए थे। हम बोले टेंथ क्लास में मान लो तुम लाया था चार सौ पचास नंबर, बोलो चार सौ पचास नंबर कितना, आउट ऑफ फाइव हंड्रेड मार्क्स, ठीक है। तो घर में बाबूजी बोला कि बेटा बताओ ना कितना परसेंट लाया, घर आसपास में बताना पड़ता है। हम बोले ठीक है, तो क्या बोला कितना परसेंट, तो ये, ये बात तो वही है ना, चार सौ पचास पाँच सौ कितना परसेंट है, चार सौ पचास को ऊपर रखना गाइज, नीचे क्या रखना बोलो पाँच सौ, और गुने क्या करना आप लोग सौ कर देना, ठीक है। डबल जीरो डबल जीरो कट जाएगा, पाँच से कटाओ कितना हो जाएगा बोलो नब्बे परसेंट, ठीक है, कितना हो जाएगा आपका नब्बे परसेंट। तो ये हुआ आपका नब्बे परसेंट। ये दो बात क्लियर हुआ कि नहीं? हम बोले हाँ सर क्लियर हो गया। इससे ज़्यादा कोई बातें आपको सिखाऊंगा नहीं, लेकिन कुछ बातें मैं आपको कंपैरिजन जरूर सिखाऊंगा। सर कंपेयर क्या होगा बताओगे क्या? हम बोले सबसे इंपॉर्टेंट है, कोई फॉर्मूले का इस्तेमाल नहीं होने दूंगा। चलो दो दोस्त है समझो, एक ए है एक बी है। ये एक एग्जाम में लाया नंबर कितना चालीस, ये लाया कितना पचास। देखिए बात समझिएगा, सवाल किस तरह पूछेगा और हम लोग किस तरीके से हर बार कंपेयर करेंगे। हम बोले बाबू बताओ ए बी से कितना कम पर कितना कम नंबर लाया, कितना कम परसेंट लाया है, कुछ मत करना, पहले ए बी से कितना कम है बताओ। सर कितना कम है दस। हम पूछना चाहते हैं दस का कमी हुआ किस पे है, किस पे हुआ है बताओ ना। आप बोलोगे सर कोई बच्चा चालीस पे बोल रहा होगा, हम बोले चालीस पे हुआ है, है? चालीस में दस करेंगे तीस होगा, कहीं तीस दिख रहा है नहीं ना। अब सर समझ में आ गया पचास में हुआ, क्यों पचास में दस कम करते तब ना चालीस आएगा। तो याद रखिएगा जिस पे कम करोगे यानी जिस पे डिक्रीमेंट होगा या जिस पर इंक्रीमेंट होगा मेरे दोस्त, बेस हमेशा उसी को मानोगे। डन। सर ये दस का डिक्रीमेंट किस पे हुआ, हम बोले पचास पे हुआ है, और गुने क्या करना मेरे दोस्त सौ। बात क्लियर हुआ क्या? तो कट जाएगा दो बार में सर, इसका मतलब बीस परसेंट क्या हो गया कम है यानी लेस है, मतलब सर ए बी से बीस परसेंट कम है। लेकिन एक सवाल और पूछूँगा सर, बी ए से कितना परसेंट ज्यादा है बताओगे क्या? हम बोले बता देते हैं, बताओ पहले बोलो कितना ज्यादा है। सर ये चालीस है ये पचास है तो कितना ज्यादा? हम बोले दस। तो सर हम पहला सवाल ही बोलोगे दस का इंक्रीमेंट होगा क्या? कई बच्चा बोलेगा सर पचास पे हुआ है, हम बोले पचास पे हुआ है, पचास पे दस पे जोड़ के साठ होगा, कहीं साठ दिख रहा है क्या? नहीं ना। तो किस पे हुआ है? अरे सर आप समझ में आ गया सर चालीस पे हुआ है, क्यों चालीस और दस कितना होता है पचास, तो जिस पे हुआ है ना उसी को क्या करना बटे रखना। बात समझ आया कि नहीं? तो सर यहाँ से लिख दूँ, बोले हाँ, चाहे दस हुआ है किस पर चालीस पर, तो जिस पर इंक्रीमेंट होगा या जिस पर डिक्रीमेंट होगा मेरे दोस्त उसको बेस मानेंगे। एक लाइन में सर गुने क्या कर दे, हम बोले बोलो क्या करेंगे, सौ जीरो जीरो कट जाएगा, चार से कटा देंगे पच्चीस बार में, बराबर कितना होगा पच्चीस परसेंट। मतलब एक बात दिमाग से छाप लो घुसा लो, क्या अगर हमारी कमाई तुमसे बीस परसेंट ज्यादा है तो तुम्हारी कमाई हमसे बीस परसेंट कम नहीं होगा, कुछ और आंसर होगा। क्यों? देखो ए बी से कितना बीस परसेंट कम कमा रहा है तो बी ए से पच्चीस परसेंट ज्यादा कमा रहा है, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। हालाँकि सवाल आएँगे तो बातें भी करूँगा, तो कंपैरिजन का मुद्दा आपको क्लियर रहा होगा। आइए एक छोटी सी फार्मूला सक्सेसिव percentage चेंज, उसको लिखवा देंगे, ताबड़तोड़ बैटिंग करना शुरू करते हैं, ठीक है मेरे दोस्त। क्योंकि SI के प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ ज्यादा थ्योरी आपके काम नहीं आएँगे, याद रखिएगा। थ्योरी ऐसे मैं पढ़ाता भी कम हूँ, क्योंकि पूरे percentage में याद रखिएगा मेरे पढ़ाने का तरीका बहुत अलग होता है, कोई कॉन्सेप्ट कोई फार्मूले का इस्तेमाल नहीं करता हूँ, वे ऑफ थिंकिंग आपका बदल दूँगा percentage पढ़ने का, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए सर एक हमने फार्मूला बात करते हैं, सक्सेसिव यानी लगातार प्रतिशत परिवर्तन जो होती है, क्रमागत प्रतिशत परिवर्तन, इसको हिंदी में बोलते हैं आप लोग, बड़ा खूबसूरत शब्द है। सर ये फार्मूला जो बढ़ा रहे हैं कब लगता है बता दो, हालाँकि इसको नहीं भी लगाओगे मेरे दोस्त तो हम है ना, हम बता देंगे बिना फार्मूले का, ठीक है, लेकिन फिर भी जान लो, ठीक है। बेचैनी होती है सर Mithun Sir कोई फार्मूले नहीं पढ़ाता है, हम बोले बिल्कुल नहीं पढ़ाते, कोई पढ़ाऊँगा भी नहीं, ठीक है। देखो सर ये कब लगाता है, हम बोले सुनो मेरे भाई, दो percentage वैल्यू यानी दो percentage का मान आपस में दोनों का दोनों बढ़ रहा हो या दोनों का दोनों घट रहा हो या एक बढ़ रहा हो या दोस्त और दूसरा घट रहा हो या एक दूसरा घट रहा हो एक पहला बढ़ रहा हो, तो ये चारों केस में इसको लगा सकते हो। बस याद रखिए गाइस, जो बढ़ रहा है उसको प्लस लेना, जो घट रहा हो दोनों उसका माइनस लेना, दोनों दोनों बढ़ रहा दोनों दोनों प्लस लेना, दोनों दोनों घटेगा तो माइनस ले लेना, इसको लगा देना, नेट percentage चेंज आ गया। सर बताओगे क्या? हम बोले एक का मान दस परसेंट है गाइस और दूसरा का बीस परसेंट है, हम बोले नेट percentage चेंज क्या होगा, कुछ मत करना, दोनों बढ़ रहा है, हम बोले हाँ दस प्लस बीस प्लस दस गुने गाइस कितना बीस और बटे क्या करोगे बोलो सौ। तो सर क्या करेंगे, हम बोले कुछ नहीं, यहाँ से दो आ गया और मतलब कितना देखो यहाँ पे दस और भी तीस प्लस दो कितना हो गया बत्तीस परसेंट, तो नेट percentage इंक्रीमेंट कितना हो गया बत्तीस परसेंट। समझ में आया कि नहीं? तो इस तरीके से गाइज हो सकता है तीन वेरिएबल पे आए तब भी लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। सर तीन वेरिएबल पे यहाँ से कैसे लगाएँगे, हम बोले इसी को दो बार लगा लगा सकते हो, या तो इसका डायरेक्ट फॉर्मूला होता है, लेकिन मेरा मानना है अगर कोई आया तो इसको दो बार लगा लेना ज़्यादा आसान होगा, ठीक है। इसको लिख लो आप।
और कई जगह सर लगा सकते हैं, हम बोले हाँ कई जगह लगा सकते हो सर। जब रेक्टेंगल के सवाल आती है ना कि इसकी लंबाई को 10 परसेंट बढ़ा दो, उसकी चौड़ाई को 20 परसेंट बढ़ा दो, नेट percentage चेंज क्या होगा, तो बत्तीस परसेंट देख लो। डायरेक्ट पेन तक नहीं चलाने दूंगा मैं आपको, याद रखिएगा, ठीक है। हालांकि फिर भी वो सवाल को सॉल्व करने का मेरा तरीका बहुत अलग होता है, मैं इस पर भी नहीं बात करता हूँ, ठीक है। इससे फास्ट तरीका बताऊंगा मैं आपको अभी, ठीक है। सर ये क्या हम बोले तीन वेरिएबल के लिए, अगर एक्स वाई जेड तीनों एक साथ बढ़ जाए तो इस फॉर्मूले पे लगा लो, अगर इस फॉर्मूला याद नहीं रहे तो पीछे वाला फॉर्मूले को दो बार लगा करके काम तमाम कर देना, ठीक। चलो चले अब हम गाइस सीधा सीधा मुद्दे पे बात करते हैं, percentage के सवालों की रुख करना चाहते हैं। चलिए सवाल क्या है, आइए बात करते हैं, ठीक है। चलिए पहला सवाल गाइस आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। देखिए जिस तरह मैं आपको दो बातें कहा था, एक्स वाई का कितना percent, दूसरा रूल सेम वही सवाल से पूछा है, देख लीजिए आपका। बोला सर देखिएगा सवाल क्या पूछा था, बोला सर 18 ग्राम 7.2 का कितना percent है। याद देखिए इस तरह सवाल आपके लिए बहुत आसान है, लेकिन आप यूनिट कन्वर्जन का ख्याल रखिएगा। अगर ग्राम में ले रहे हैं सबको ग्राम में लो, अगर केजी में ले रहे हैं तो केजी में लो, वरना आंसर गलत आएगा। सर कुछ नहीं है, देखो एक्स वाई का कितना percent था सर, एक्स गुन एक्स अपन वाई गुने सौ, ठीक उसी तरीके से यहाँ देखिए कुछ नहीं करना है। अठारह ग्राम पूछा गया उसको ऊपर रखो, किसके रिस्पेक्ट में, सेवन पॉइंट टू किलो का, सेवन पॉइंट टू किलो का इसको एक हज़ार से गुना कर दोगे क्या हो जाएगा, ग्राम में बदल जाएगा, ठीक है। और गुने क्या कर देंगे दोस्त, हम लोग कर देंगे कितना, सौ, ठीक है। चलिए देखिए यहाँ पे ध्यान सुनिएगा, कुछ नहीं करना है सर, ये पॉइंट हटेगा तो ऊपर कितना चला जाएगा, हम बोले सर दस जाएगा, तो तीन जीरो से तीन जीरो लिपट गया। सर यहाँ पे कटाइएगा, हम बोले अठारह चौका बहत्तर, मतलब एक बटे चार, क्लियर है, एक बटे चार है ना, तो एक बटे चार का मतलब कितना होता है बताओगे सर, एक बटे चार का मतलब जीरो पॉइंट कितना होता है, टू फाइव percent, ठीक है। तो कोई ऑप्शन में है या नहीं है इतना बता दो, क्योंकि सर अब यहाँ पे कोई और सौ से गुना करके पच्चीस मत मार देना, क्योंकि एक बार सौ से गुना कर चुके थे। तो कौन है guys, zero point two five percent is your right answer. बात समझ आया कि नहीं? एक ही बात, जिसको पूछेगा उसको ऊपर, जिसके रिस्पेक्ट में उसको नीचे। बात क्लियर हुआ? हाँ सर क्लियर हो गया, ठीक। तो जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए, कुछ भी नहीं है सवाल में, दम नहीं है, बस यूनिट कन्वर्जन का याद रखिए ख्याल। हजार से क्यों गुना किया, क्योंकि वो ग्राम में बदलना पड़ेगा। अगला सवाल गाइस आपके स्क्रीन पे यूं रहा, SI Prelims 2011 का सवाल आप देख सकते हैं, si में किस लेवल का सवाल आता है, इसलिए मैं बोलता हूं प्रीलिम्स और मेंस के बीच में जो गैप है उसको आपको पता होना चाहिए, ठीक। सर क्या है, 600 के तीन बटे चार का साठ percent क्या होगा, हम बोले कुछ नहीं करना दोस्त, कुछ नहीं करना है। 600 का तीन बटे चार का साठ percent, सर साठ percent के लिए नीचे क्या करते हैं दोस्त, सौ देते हैं, और क्या देंगे सर, कुछ नहीं। हम बोले बहुत बढ़िया सर, दो जीरो से दो जीरो घर भेज दो, ठीक है, नहीं क्या करो उसको टाटा बाय बाय कर दो। सर तीन से कटा दीजिए ना, बोले क्या कटा दो, बोलो बोलो चार से कटाओ सर पंद्रह बार में, ठीक है। हम बोले क्या पंद्रह छक्का नब्बे और नौ तिया सत्ताईस, मतलब क्या होगा दो सौ सत्तर। कौन सा ऑप्शन है गाइस एक बार देख सकते हो आप, है ना, option number guys C. Sir गुना भाग इतना फास्ट कैसे कर दिया, हम बोले गुना भाग फास्ट कहाँ किया भैया, है तुमको डर लग रहा तो लो कर देता हूँ। सर यहाँ से बच गया कितना छः, यहाँ से बच गया तीन, और गुना क्या हो जाएगा बोलो पंद्रह, तो बारह बारह गुना पंद्रह कर लो तभी कितना होगा देख लो, अच्छा अठारह, अठारह गुना पंद्रह कर लो कितना हो जाएगा दो सौ सत्तर, ठीक है, याद रखिएगा।
हमने उल्टा गुना किया, हमने पंद्रह छक्का नब्बे को नौ ले लिया, नौ गुना तीन कर दिया, सत्ताईस हो गया। मेरा कैलकुलेशन थोड़ा सा अलग होगा, ठीक है। चलिए उम्मीद करते हैं बात क्लियर रहा होगा आपका, ठीक। स्क्रीनशॉट लीजिएगा फटाफट से। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा, ठीक है। सर कैसे क्या करेंगे? हम बोले अरे कुछ नहीं, कब पूछा था सर सवाल ये? हम बोले आपके SI का प्रीलिम्स का दो हज़ार ग्यारह का सवाल था percentage का, देख लो एक बार आप, मुद्दे की बात है, ठीक है। सर किसी संख्या का 25 percent अगर 20 बीस है तो संख्या का 40 percent क्या होगा? हम बोले क्या बोले थे अभी आपको, अगर आप यहाँ पर एक्स वाई सब मान लोगे कि मैं नहीं मानूँगा, बताऊँ क्योंकि मुझे पता है सर दुनिया की हर एक नंबर अपने आप में सौ होगा, तो जिस संख्या की ये बात कर रहा है मेरे दोस्त वो भी अपने आप में क्या होगा सर, हंड्रेड होगा। सर क्या बोला, किसी संख्या का पच्चीस percent, हम बोले सुनो सर पच्चीस percent कितना है, बीस के बराबर है। हम बोले बीस है के बराबर है, तो क्या हम इसका सौ percent निकाल सकते हैं कैसे? तो पच्चीस को सौ कैसे बन सकता है? अरे सर बड़ा आसान है। बोले क्या पच्चीस को सौ बनाने के लिए चार से गुना इधर कर देंगे तो चार से गुना इधर भी करना पड़ेगा, तो सर इसका मतलब बोलो, हम बोले बोलो पच्चीस सौ का सौ, तो सौ percent निकल गया मतलब संख्या निकल गया, तो सर कितना हो जाएगा अस्सी। हम बोले इसका मतलब संख्या निकल गया भाई, यही वो नंबर है जिसकी तुम लोग चर्चा कर रहा था। कई बच्चा एक्स वाई जेड मान मान के परेशान हो गया होगा, क्यों माने भैया, याद रखो सौ percent. सर संख्या निकल गया, हम बोले हाँ। अब सवाल बोला कि उस संख्या का 40 percent, हम बोले भैया कुछ मत करना, 40 percent का मतलब दो बटे पाँच होता है ऐसे भी, और नहीं पता तो यहाँ पे मैं आपको अलग डिटेल देख दूँ। अस्सी का 40 percent, चालीस और percentage के नीचे क्या लिखोगे सौ, तो sir percent percent double zero लिपटा देंगे और आठ चौका बत्तीस हमारा क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन है? Option number C is your right answer. मेरे दोस्त उम्मीद है क्लियर रहा होगा, ठीक है। चलिए फटाफट से स्क्रीनशॉट लीजिएगा। ऐसा ही मैं आपके इस लेवल के सवाल है, लेकिन मैं इसके काफी ज्यादा लेवल का सवाल करा दूंगा ताकि कोई सवाल अगर लेवल का पूछे तो आपसे छूटेगा नहीं, मेरा पूरा गारंटी है। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा चमचमाता हुआ, ठीक है। सर सवाल क्या पूछा था कि संख्या के 40 percent के दो बटे सात भाग का पांच बटे बारह भाग चार सौ बत्तीस है, तो संख्या क्या होगा? हम बोले एक लाइन का सवाल है मेरे दोस्त, सर क्या करना होगा? हम बोले कुछ नहीं करेंगे यार, वो संख्या जो है ना, ये संख्या, वो संख्या कितना था गाइस, वो एन था, एन का 40 percent मतलब 40 बटे मेरे दोस्त कितना 100, हालांकि 40 बटे सौ का मतलब याद रखें 40 percent का मतलब दो बटे पाँच होता है कटाने के बाद, ठीक है। क्या चार बटे कितना सात का पांच बटे बारह कितना है सर, 432 है। जितना बोले उतना ही करना, एक लाइन में आंसर देंगे सर। और क्या करें, हम बोले लो लिपटाता हूं, देखो अभी कैसे सर ये कटा दीजिए सर, ये हो जाएगा कितना बोलो, हम बोले दो बटे कितना पाँच, सर ये पाँच और ये पाँच घर चला गया, सर ये दो से कटाओगे क्या, हम बोले हाँ कटा देंगे, कितना बार में बोलो छः बार में, हम बोले अच्छा बताओ दो से कटा दूँ, हम बोले क्या सर ये दो से कराऊँ दो बार में, और दो से करा दूँ कितना बार में, तीन बार में, ठीक है। तो अब क्या हो जाएगा, हम बोले क्या होगा, कुछ नहीं होगा यार, मेरी बात समझो सर, ये दो से कटा दीजिए इसको, हम बोले कटाते हैं कितना हो जाएगा दो सौ सोलह, हम बोले तो क्या करना होगा, हम बोले सत्या इक्कीस से गुना कर दो उसको, तो एन बराबर क्यों नीचे देखो ना यहाँ सात गुने तीन इक्कीस इधर है तो उधर जाके क्या होगा गुना होगा, तो सर उधर दो सौ सोलह तो है ही, लेकिन ये सत्या इक्कीस उससे मल्टीप्लाई होगा तो क्या होगा, हम बोले आंसर होगा और क्या होगा, तो सर गुना कर लो, हम बोले इक्कीस छक्का कितना होता है बोलो, इक्कीस छक्का होता है छः, इक्कीस छक्का एक सौ छब्बीस का छः, छः लास्ट में किसका देख रहा है एक, ऑप्शन नंबर ए, हम तो वही मार देंगे, लेकिन पहले रुक जाओ देख लेते हैं क्या है। इक्कीस छक्का होता है एक सौ छब्बीस का छः, कैरी बारह, इक्कीस और बारह, बारह मतलब तैंतीस का तीन, क्लियर है, तैंतीस का तीन का मतलब कितना हो गया, कैरी तीन हो गया, इक्कीस इक्कीस दूनी बयालीस और तीन कितना होगा पैंतालीस। देख लो हमको ऑप्शन पहले से पता चल गया था कि जिसके लास्ट में छः होगा वही आंसर होगा, देख लो इसलिए हम पहले बोले थे कि ऑप्शन मार दीजिएगा। तो वनडे एग्जाम में याद रखिएगा यूनिट डिजिट का हेल्प जरूर लीजिएगा, मुझे आपको पूरा सॉल्व करके दिखाना था इसलिए हम तो यही मार लेते हैं, छः गुने एक, छः कहाँ है वहीं को टिक कर देते, समझे कि नहीं। तो क्योंकि ऑप्शन है भैया, ये मेंस नहीं है लिख के दिखाना है, बात समझ में आया कि नहीं। चलिए स्क्रीनशॉट लीजिए फटाफट से, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे ये रहा, फटाफट से टाइप क्यों रिमूव करते हैं, है ना, अलग अलग सब टाइप है लेकिन जरूरी है, इस तरह के सवालों को करना बहुत जरूरी है, उम्दा सब सवाल है, आइए बात कर लेंगे हम लोग, ठीक है। बोला सर 80% of a number added to 80 है ना, the result as the number itself, मतलब सर किस संख्या का 80% 80 में जोड़ा जाता है, ठीक है, 80%। देखो अब यहाँ पर कई तरीके हैं, कई बच्चा इसको एक्स वाई जेड मान करके कर सकता है, लेकिन हम बोलते हैं मत करो एक्स वाई जेड, मेरा जो तरीका है वो समझ लीजिए, ध्यान से सुनिएगा। हम बोले एक बात समझते हैं, अगर मैं आपसे मैं बोलूँ समझना, एक मैं इस क्वेश्चन को कराने के लिए थोड़ा सा कॉन्सेप्ट बता दूं क्या? हाँ सर बताओ ना क्या है। हम बोले अगर ये कॉन्सेप्ट सीख गए ना तो वो एक्स वाई से आपको छुटकारा मिल सकता है। क्या? हम बोले भाई मेरी बात समझना, अगर हम ये 20% तुमसे बोलता हूँ तो 20% का fraction कितना होता है? सर एक बटे पाँच होता है। हम बोले बस इस fraction को समझो, इसी को बोलते हैं मीनिंग ऑफ fraction. सर क्या होता है? हम बोले नीचे वाला जो वैल्यू होता है ना उसको बोलते हैं ओरिजिनल नंबर। क्या बोलते हैं मेरे दोस्त? उसको बोलते हैं हम लोग ओरिजिनल नंबर, ठीक है, ओरिजिनल नंबर, ठीक है। और ये जो होती है ना इसको ओरिजिनल नंबर या वैल्यू बोलो ना, ओरिजिनल वैल्यू, ठीक है, ओरिजिनल या टोटल वैल्यू जो बोलना है, ठीक है, इसको ओरिजिनल वैल्यू, और ऊपर वाला को बोलते हैं मेरे दोस्त percentage वैल्यू। ये दो बातें अगर आप तुमको थ्योरी के साथ हम क्लियर करूंगा जितने क्वेश्चन कराएंगे, ठीक है ना। चलिए सर ये बात बताइए, ऊपर वाले percentage वैल्यू बोले, नीचे वाले क्या बोले, ओरिजिनल वैल्यू या टोटल वैल्यू, ठीक है। अब समझना इसका मीनिंग। हम 20% बोलते हैं, इसका मतलब है इसको हम लोग ओरिजिनल नंबर ही बोल सकते हैं, ठीक है, या टोटल नंबर जो भी है। इसका मतलब गाइज ये 5 का 20% का मान ही एक होता है, देखिएगा, ठीक है, ये 5 का 20% का मान ही एक होता है। या उल्टा बोलो सर ये 1 क्या है, हम बोले ये 1 इस 5 का 20% है, वही बात है, ये 1 इस 5 का 20% का मान है, समझे कि नहीं। इसलिए याद रखिएगा इस fraction बहुत काम देगा। और ये बात अगर आपको समझ में आ गया तो मैं रफ करूंगा, ये सवाल की ओर रुख करते हैं। बोला सर 80% of a number added to 80 gives number itself. हम बोले भैया समझे 80% का मतलब क्या होता है, हम बोले मेरे भाई 80% का मतलब होता है बताऊं 4/5। अरे वो कैसे हुआ सर? अरे मेरे भाई नीचे 100 तो लाओ, 20 से कट जाएगा। हम बोले ये ही है हमारा नंबर, ये जो नंबर की बात कर रहा ना वो नीचे वाला नंबर कहलाता है मेरे दोस्त। तो सर ये नंबर है, हम बोले हाँ, इसको पूरा लिख दे रहा हूं लेकिन अगली बार से एन लिख करके मूव कर जाऊंगा। सर ये नंबर है, हम बोले हाँ। इसका मतलब समझो इस 5 का सर ये 80% का मान कितना है 4, तो इसका मतलब ये 80% में 80 जोड़ो या 80 में 80% जोड़ो, बात बराबर है। सर 2 में 5 3 जोड़ो 5 होगा या 3 में 2 जोड़ो 5 होगा। हम बोले अच्छा ठीक है, ठीक है, ये 80 में देखो यहाँ पे इसका 80% यानी 4 में क्या जोड़ोगे कि ये अपने आप यानी नंबर के बराबर होगा, लिखा नंबर इटसेल्फ।
हम बोले इसके 80 परसेंट मतलब चार में तुम क्या जोड़ोगे कि ये नंबर अपने आप यानी पांच के बराबर होगा। अरे सर हम तो एक जोड़ देंगे। हम बोले ठीक, तुम एक जोड़ दोगे। सवाल बोला तो बेटा हम तो अस्सी जोड़ रहे हैं। हम बोले इसका मतलब मेरा एक का मान मेरे दोस्त अस्सी के बराबर। बात समझो, एक बार समझ गए ना, बाकी बच्चा क्वेश्चन पड़ेगा तब तक तुम फूक दोगे, ठीक। सर एक का मान अस्सी और ये तो ओरिजिनल नंबर पूछा था सर। हम बोले ओरिजिनल नंबर कितने बराबर है मेरे दोस्त, पांच। तो पांच का मान निकाल दोगे ना भैया, पांच गुने कितना अस्सी का मतलब कितना होता है चार सौ। तो देख लो बाबू आंसर कितना हो जाएगा चार सौ। और तुम डिसाइड करो कि तुमको एक्स वाई मानना है या इस तरीके से बनाना, देख लो, ठीक है, जल्दी से सॉल्व कर लो, ठीक। सर इसको डिटेल थोड़ा कर देते हैं एक बार। हम बोले हाँ कर देता हूँ, लो तुम्हारा मन एक्स से नहीं भराता है तो लो कर देता है। सर वो नंबर का अस्सी परसेंट मतलब अस्सी बटे सौ को अस्सी में जोड़ देंगे तो बराबर क्या मिलेगा, वो नंबर इटसेल्फ मिलेगा, मतलब वो एन मिलेगा। लो इसको सॉल्व कर लेते हैं एक बार। सर ये कटा देंगे, हम बोले हाँ बाबू कटा दो, four N by five plus अस्सी बराबर क्या होगा दोस्त एन। सर इसको इधर लाइए, हम बोले लाते हैं। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे सर ये एन में घटा देंगे उधर क्या, फोर एन बाई कितना फाइव, ये बराबर कितना हो जाएगा अस्सी। सर एक चीज बताओ, हम बोले क्या सर फाइव एन में फोर एन जाएगा तो क्या बचेगा, हम बोले यहाँ बचेगा बाबू एन बाई कितना फाइव बराबर अस्सी। अब बोले ये पाँच से गुना कर दो, हम बोले पाँच से गुना करो एन बराबर क्या होगा, अरे सर क्या होगा अस्सी गुने पाँच मतलब आठ पंचे चालीस। देख लो आप इतना करोगे या एक लाइन में बनाओगे, ये हम तुम पर छोड़ रहे हैं, तुम डिसाइड करो। आप में ज़्यादातर बच्चे यही करते करते पेपर में बोलते सर हमारा तो टाइम ही नहीं बच रहा है। अरे मेरे भाई कुछ सीखो, नया सीखो, ठीक। चलिए स्क्रीनशॉट लीजिए गाइस ताबड़तोड़। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा, ठीक है। सर क्या है सवाल, हम बोले कोई दिक्कत नहीं मेरे भाई, सुनो कुछ नहीं है। कैसे नहीं कुछ है सर बताइए। हम बोले length of a rectangle is increase by ten percent and breadth is decrease by ten percent. सुनो सर ये रेक्टेंगल की जो लंबाई है ना उसको दस परसेंट से बढ़ा दिया जाए, चौड़ाई को दस परसेंट से कम कर दिया जाए तो sir area of percentage change क्या होगा। हम बोले भूल गए एरिया ऑफ percentage चेंज क्या होता है, तब एक फार्मूला बनाया था क्या, सक्सेसिव percentage चेंज, उससे बन जाएगा। हम बोले एकदम बन जाएगा मेरे भाई, क्यों भाई भूल गए क्या, क्योंकि जब भी दो दो percentage का मान है कि नहीं, बोलो। हम बोले हाँ सर। तो भाई यहाँ पे देख लो नेट percentage चेंज, देख लो यहाँ पे नेट percentage चेंज चाहो दूसरे कई तरीके से बना दूंगा भैया, रुक जाओ, फार्मूला जब पढ़ाया था तो लगा के दिखा देता हूँ, क्या टेंशन लेते हो तुम लोग यार। एक्स गुने वाई बटे सौ, ठीक है, हालांकि तुम्हारे लिए, हमारे लिए नहीं, हम तो अलग ही सोचते हो यार, रुक जाओ। सर जो बढ़ रहा है यानी लेंथ उसको प्लस यानी प्लस दस, सर जो घट रहा है उसके लिए माइनस, ठीक है बाबू। यार देखो दस गुने माइनस दस बटे बाबू कितना सौ, सर ये दस और दस कट जाएगा, इधर क्या बचेगा दस गुने माइनस दस मतलब माइनस सौ बटेगा ही सौ, मतलब कट जाएगा बराबर माइनस वन। मेरे दोस्त रुक जाओ, रुक जाओ, ये माइनस क्या दिखाता है, हम बोले डिक्रीज हो गया, एरिया घट गई, कितना से वन, मतलब वन परसेंट का क्या डिक्रीमेंट। सर कौन सा ऑप्शन है, डिक्रीज बाई वन परसेंट, ये फॉर्मूला लगा लिए तुम लोगों ने, खुश हो गया कि नहीं? हाँ सर, लेकिन ऐसे मत करना, अब मत करना ऐसे, ठीक। अब देखो Mithun Sir कैसे करता है, रुक जाओ, हटा दूं कि नहीं, हटा दूं, पेन इतना यार, ये सब पेन चलाओगे तुम लोग यार, है देखो और टिक करो कैसे? अरे सर बताओ। हम बोले लंबाई गुने चौड़ाई क्या होता है? अरे सर इसका एरिया होता है, होता है? हम बोले हाँ एरिया होता है। अच्छा पूरा लिख दूं, तुम लोग नाखुश मत हो जाना। हम बोले अपने मन से क्या हम एरिया को, अरे हमारा मन भैया percentage पढ़े जो चाहे वो मानेंगे, कोई तुम्हें रोक नहीं सकता है। सर इसकी लंबाई को 10 मान लो, हम बोले हाँ मान लो। सर इसकी चौड़ाई को 10 मान लो, हम बोले मान लो, कोई नहीं रोक सकता है। अरे सर सौ सौ मान सकता है नहीं, हम बोले तुम भी वही मान लो, आंसर पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन 10 मानना, ठीक है। तो एरिया कितना हो जाएगा 100। अब सवाल क्या बोला, सुन लो ध्यान से, क्या बोले सर इसका 10 परसेंट बढ़ गया। सुन लो ध्यान से, किसी भी संख्या का 10 परसेंट निकालना होगा बाबू, उसके एक डिजिट के बाद पॉइंट चिपका लो। सर एक डिजिट का पॉइंट चिपकाएंगे एक हो जाएगा, हाँ तो 10 का 10 परसेंट एक होता है, तो इसका मतलब सर एक बढ़ गया, तो 10 पर एक बढ़ाएंगे कितना होगा ग्यारह। यहां सुन लो ध्यान से, सर ये 10 परसेंट कम कर दिया, हम बोले 10 का 10 परसेंट एक होता है और 10 में एक कम करेंगे बाबू कितना बचेगा 9, और गुना करो ग्यारह गुना नौ कितना होता है निन्यानवे। तो देख लो पहले हमारे एरिया सौ था, अब निन्यानवे हो गया, मतलब साफ साफ हो सकता है एक परसेंट का बाबू इंक्रीमेंट। तो ये तुम मन में नहीं मार सकता था क्या सर? एक बार दस परसेंट बढ़ गया मतलब ग्यारह, और एक परसेंट घट गया मतलब नौ, ग्यारह नौ निन्यानवे मतलब एक परसेंट कम। ओरल करो और आगे घर निकलो, ठीक है। चलिए तो ये जो उम्दा तरीका है इससे बात करते हैं ना कि फॉर्मूले से, ठीक है। चलिए अगला सवाल गाइस आपके स्क्रीन पे ये रहा। सर क्या है? हम बोले सुनो क्या है बताता हूं तुमको अभी, देख लो क्या है। बोला सर स्टूडेंट जो है सो तीस परसेंट जो है क्या लगा, एक छात्र अपनी धनराशि का तीस परसेंट व्यय करता मतलब खर्च करता है। अरे सर इसका इनकम ही नहीं पता है। हम बोले अरे भैया तो percentage पढ़ लो, सौ मानने से क्यों डरते हो यार, तो मान लो ना बंदा सौ रुपया कमाता है और ये बोलता है सर ये बचत कितना है, तीस परसेंट खर्च कर दिया और इक्कीस रुपया बचा लिया, तो बोला सर उसकी इनकम कितनी थी? हम बोले हम हम सॉल्व करते हैं, देखो इधर, इसका मतलब समझो तीन चीज होता है बाबू, समझो तीन चीज होता है सर। इनकम हिंदी में इसको बोलते हैं आय, हिंदी वाले आय बोलते हैं, खर्च को बोलता है आप लोग एक्सपेंडिचर, ठीक है। अब ये मत बोलना sir English, Mithun sir English में पढ़ा दिया, हिंदी हमको समझ में आता है इंग्लिश नहीं आता। अरे रुक जाओ, इतना तुमको आता मेरे भाई। सेविंग्स हम बोले जबरदस्ती मान लेता हूं सर, सौ रुपया कमाए और तीस परसेंट का मतलब होता है सौ का तीस, तो सर हमारा बचत कितना हो गया सत्तर। हम बोले देख रहे मेरे भाई, सौ रुपया कमाया तीस परसेंट खर्च कर दिया मतलब तीस, तो बच कितना गया सत्तर। सवाल बोला नहीं सर सत्तर नहीं बचाता हूं मैं तो इक्कीस रुपया बचाता हूं। हम बोले मेरे भाई मेरा इक्कीस का मान, ए मेरा सत्तर का मान तुम्हारे इक्कीस के बराबर, क्योंकि हमारे हिसाब से हम सत्तर रुपया बचाया हूं और तुम बोला इक्कीस, तो ठीक है सर। हम बोले एक रेशियो का मान यहां से क्या होगा, अरे सर वो इक्कीस बटे क्या हो जाएगा सत्तर, तो आपको एक रेशियो चाहिए कि आपको इनकम जिसको सौ माने थे वो चाहिए? नहीं सर हमको सौ चाहिए इनकम। हम बोले लो तो सौ का मान तुम्हारे सामने निकाल देता हूं मेरे दोस्त, इक्कीस बटे सत्तर और गुने क्या कर दूं सर सौ। हम बोले जीरो से जीरो टाटा बाय बाय करो, सात से करा दो सर तीन बार में, और ये दस गुना हो जाएगा, मतलब दस गुने तीन मतलब कितना तीस, तो सर इसका इनकम तीस होगा, ऑप्शन नंबर बी। बात क्लियर हुआ कि नहीं? तो ये तरीका होना चाहिए आपको किसी क्वेश्चन को सॉल्व करने का, ठीक है मेरे दोस्त। ठीक है सर आगे बढ़े, जल्दी से स्क्रीनशॉट फटाफट से ले लेना, समझ लो ना, फटाफट से स्क्रीनशॉट लो गाइस, है ना, आज ताबड़तोड़ बैटिंग करना है। और फिर बोलते हैं भैया किसकी तैयारी कर रहे हो तुम? ऐसा ही करना, भूल मत जाना बीच में तुम, टाइम दो तीन महीने है, ये दो तीन महीने गाइस याद रखिए तुम्हारे आने वाले जिंदगी का अस्सी और सत्तर साल डिसाइड करेगी, और साथ साथ माँ बाप की बुढ़ापा में जो लाइफ होगा वो भी वही डिसाइड करेगी, ठीक है। तुम खुद अगर मान लो प्राइवेट में दस हजार का जॉब करोगे तो तुम क्या खाक माँ बाप की सेवा करोगे, क्या करोगे तुम, हैं? समझ रहे मेरी बात? तो जी जान लगा दो, हम फिर बता रहे हैं, अगर ज्यादा मन नहीं लग रहा ना तो जहां पढ़ रहे हो ना आप सुन लो, हजार रुपया खर्च करो कोर्स में नहीं, SI का वर्दी खरीदने में। जो मैं बोल रहा हूं बहुत प्रैक्टिकल बात कर रहा हूं, सुन लो। जहां पढ़ते हो ना वहां पे चिपका दो अपना, चिपकाना नहीं है, वर्दी खरीद के टांग दो, लोग तुम्हें पागल बोलने लग जाएगा, साला पगला गया ये। हम बोले हाँ ठीक है पागल है हम। हजार रुपया खर्च करो, जहां पढ़ते हो वहां पे वर्दी ला के टांग दो, तब तुमको जब इसको देखोगे ना शर्म से पढ़ोगे तुम, समझ रहे हो? किसी को लड़की को देख के कैसे तेरा मन खटक जाता है, ठीक है, क्योंकि तुम्हें है ना, तो वही वही बात है, वर्दी को देखकर तेरा मन खटकना चाहिए, समझ लो। तो जो दिन रात तुम देखते हो ना और जो सोचते हो वही तुम्हें मिलती है, याद रखना। ज्यादा होगा तो मैं फिर बता रहा हूं, मोटिवेशन तुम्हें कोई ला के नहीं देगा, कोई पिला नहीं देगा टॉनिक की तरह। वर्दी लाओ खरीदो जाके मार्केट में, और जहां पढ़ते हो वहां पे चिप साट दो सामने, देखो रोज इसको, देखो तुम्हें नींद तरह सब भग जाएगी। समझ रहा क्या बोलना चाह रहे हैं हम? क्योंकि हमें रिजल्ट चाहिए, कोई बहाना नहीं। तो लिए प्रीलिम्स और मेंस के लिए अभी पता कितना टाइम हो रहा है, हैं? देख लो कितना हो रहा है, साढ़े नौ बज रहा है, ग्यारह तक मैं तुम्हें पढ़ाऊंगा रात तक, ग्यारह बजे रात तक तेरा क्लास चलेगा। तो जब मैं तुम्हारे लिए इतनी मेहनत कर सकता हूं, तुम खुद सोचो, तब इसके बाद मैं घर जाऊंगा, हैं? ठीक है, लाके टांगो वर्दी, ठीक है। बहुत हीरोइन की फोटो, गर्लफ्रेंड की फोटो लगा लिया, कुछ नहीं होने वाला जिंदगी में, ठीक है। चलो सवाल क्या बोला सुन लीजिए बाबू, पढ़ा चुके ऐसे सवाल है। देखो इधर बोला सर ए का इनकम बीस परसेंट कम है, किससे? बी से, तो बी का परसेंट, बी का इनकम कितना ज्यादा है? अभी हम एक फार्मूला बताए थे, फार्मूला नहीं यार, कॉन्सेप्ट यार, फार्मूला क्या होता है सुनो इधर। सर ये ए है, हम बोले हाँ ये बी है, दो तरीका बताऊंगा। सर ए का 20% कम है, हम बोले इसका मतलब ए का कंपैरिजन किससे किया जा रहा है सर? बी से। बाबू जिससे कंपेयर करेगा उसी को 100 मानना, याद रखिएगा, 100 तुम किसी को मत मान लेना। सर ए बी से 20% कम है, मतलब ए का कंपेयर बी से किया जा रहा है तो बी को मान लो बाबू कितना 100। इसको थोड़ा और नीचे लिख दूं, हम बोले हाँ लिख दो। समझो इधर ये हो गया ये और ये बी, ठीक है। किसको 100 मानोगे, क्यों मानोगे, बात क्लियर हुआ क्या? जिससे कंपेयर किया जाएगा उसी को 100 मानेंगे। हम बोले लो बाबू ये हो गया 100, 20% कम है मतलब क्या हो जाएगा ये 80। अब सवाल बोला सर बी ए से कितना परसेंट ज्यादा है, रुक जाओ अभी पढ़ा चुके थे सर, हम पहले बोलेंगे कितना ज्यादा है, अरे सर ये 80 और ये 20 है तो मतलब 100 है तो ये 20 ज्यादा है। हम अब बोलेंगे सर ये 20 किस पर ज्यादा है, ये इंपॉर्टेंट है। सर 100 कोई मत बक देना, 100 पर 20 ज्यादा कम, 20 ज्यादा करोगे तो 120 का ही दिख रहा है तुमको, नहीं सर ये 20 ना 80 पर ज्यादा है, तो नीचे क्या ला दोगे तुम लोग 80, और गुने क्या कर देंगे मेरे दोस्त सर 100। तो बाबू समझो 20 से कटेगा 4 बार में और 4 से कटेगा 25 बार में, तो उम्मीद करते हैं 25% ज्यादा है किसका, बी का, किससे, ए से। आंसर कौन सा गाइज, सी है। बात क्लियर हुआ कि नहीं बताओ, अभी बताओ, अभी भी बताओ क्लियर हुआ या नहीं हुआ। हाँ सर क्लियर रहा, गुड। चलिए आगे बढ़ते हैं।
आगे बढ़ते हैं, ठीक है। आइए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे ये रहा। सर ये क्या है, हम बोले बताते हैं क्या है, बहुत ही खूबसूरत उम-, उम्दा सवाल है। बोला सर दो नंबर्स जो है ना, एक ए देखो दो नंबर्स, ठीक है, मतलब दो संख्याएं, पहली और तीसरी, देखो तीसरी संख्या से पह-, पहली दो संख्या मतलब पहली और क्या होगा, दूसरी होगी, ठीक है, क्रमशः 25 और 40% कम है। यहाँ पे हिंदी में थोड़ा सा मिस्टेक हो गया हमसे, दो संख्याएं पच्चीस क्रमशः 25% तथा 40% तीसरी संख्या से कम है, ये, ये होगा, ठीक है। दो संख्याएं यानी कि पहली और दूसरी संख्या तीसरी संख्या से चालीस, पच्चीस परसेंट चालीस परसेंट कम है। यहाँ पे बिल्कुल सही लिखा हूं, टू नंबर्स रिस्पेक्टिवली पच्चीस परसेंट चालीस percent less than third number, ठीक है। तो जो पिछला सवाल था वही तरीका है, लेकिन तुम इसको स्टार्ट कैसे करते हो हम ये देखना चाहते हैं बस। सर हम कैसे करेंगे, अब देखो यहाँ पे तीन नंबर है, हम बोले हाँ ए मान लो, बी मान लो, सी, तीसरी संख्या हम क्या माने, सी। फिर मैं बोलता हूं जिससे कंपेयर करेगा उसी को सौ माना मेरे दोस्त, कभी नहीं फंसोगे। सर पहली और दूसरी संख्या का कंपैरिजन तीसरे से किया गया, हम बोले मानो तीसरे को सौ, मान लो, डरो मत। सर पहली संख्या 25 कम है तो सर 100 में से 25% कम का मतलब 25 कम, तो मतलब पहली संख्या कितनी हो जाएगी 75। सर दूसरी संख्या मतलब 40% कम है तो 100 का 40% मतलब 40 रुपया होता है, तो 40 कम है मतलब बाबू कितना हो जाएगा बोलो 60। कितना हो गया 60, ठीक है सर, ठीक है। आप संख्या क्या बोला, बोला sir what percent of the first is the second, मतलब पहली संख्या का दूसरी संख्या कितना percent है, दूसरी संख्या कितना percent है पहली का, जिसको पूछेगा उसको ऊपर, जिसके रिस्पेक्ट पूछेगा उसको नीचे। तो बाबू यहीं पर देख लो, यहीं पर देख लो सर, दूसरी संख्या पूछा है उसको ऊपर रखो, किसके रिस्पेक्ट में सर पहली संख्या का, उसको नीचे रख दो और गुने क्या कर दो बाबू 100 कर दो, ठीक है। सर 25 से कराऊंगा 3 बार में, 25 से कराऊंगा 4 बार में, 3 से कराऊंगा सर 20 बार में, और 20 गुने 4 बाबू कितना होता है बोलो 80%, 20 चौका 80%, मतलब 80%। कौन सा ऑप्शन बाबू देखो बी, तो टिक करो और आगे निकलो। समझा क्या जो तरीका बोला, ठीक है। जल्दी से क्या करो स्क्रीनशॉट लो, है ना। याद रखिए इस बार SI पार, मेरा नारा है याद रखना, इस बार SI पार, है ना। अच्छा लगे कमेंट बॉक्स में इसको रिपीट कर देना, इस बार SI पार, ठीक। चलो अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे ये रहा, चाहे जितना मेहनत करे करना पड़े करेंगे, ठीक है। सर ये क्या है, हम बोले बहुत आसान सवाल है लेकिन इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। Sir the price of petrol, मतलब पेट्रोल के भाव में 25% वृद्धि हो जाने पर एक व्यक्ति उसे उपयोग में कितने प्रतिशत कम करे कि पेट्रोल में किए जाने वाले खर्च वही रहेगा। बहुत आसान सवाल है, आज के बाद ना इसको तुम गलत नहीं करोगे और मैं करने नहीं दूंगा इसको, सीधा बात समझिएगा। इसको एग्जाम्पल से लेकर समझाऊं क्या, मजा आ जाएगा, ठीक है। चलो तीन चीज होता है बाबू मार्केट में समझिएगा, एक होता है प्राइस, ठीक है, एक होता है कंजम्पशन, मतलब क्या कंजम्पशन मतलब खपत, प्राइस मतलब कीमत। एक बात समझ लो बस, आने वाले वक्त में भूलने नहीं दूंगा तुम्हें हम। सर ये कंजम्पशन मतलब खपत, खपत क्या होता है हमारे, अरे भाई 5 किलो लाते हो मतलब 5 किलो तुम्हारा खपत है, ठीक है, कंजम्पशन। भैया इन दोनों का प्रोडक्ट क्या होता है, हम बोले क्या होता है खर्च होता है, मतलब एक्सपेंडिचर मतलब खर्च, लिख लेना बतवा तुम लोग कहिए, ठीक है, समझो इधर।
हम बोले सुनो, तुम मार्केट गया, बीस रुपया के हिसाब से चीनी मिल रहा था, तुमने पांच किलो चीनी खरीद लिया, बीस रुपया पर किलो चीनी था, खरीद लिया, तेरे जेब से कितना खर्च हो गया? अरे सर हमारे जेब से सौ रुपया खर्च हो गया। अगले दिन तुम्हारे घर वाला बोला बेटा सुनो इधर, बोले क्या, लो सौ रुपया चीनी ले आओ। मतलब कल भी तुम्हारे फैमिली में सौ रुपया खर्च करता था, आज भी खर्च कर रहा, मतलब सर खर्च कांस्टेंट है, नहीं बदल रहा है। तब क्या तुम मार्केट गया, तुमको पता चला अरे भैया चीनी का दाम तो पच्चीस रुपया हो गया, तब सौ रुपया लेके गया, कितना किलो चीनी मिलेगा? अरे सर चार किलो चीनी मिलेगा, चार किलो। तो तुमने क्या देखा, अगर प्राइस कम है तो कंजम्पशन ज़्यादा, प्राइस बढ़ेगा कंजम्पशन घटेगा। एक और बात बताऊं क्या, इसको रेशियो बना लो सर, पाँच चौका बीस और पच्चीस पच्चीस। एक बात बताओ मुझे, एक बात बताओ, रुको, ये चार अनुपात पाँच है तो ये पाँच अनुपात चार है। मतलब अगर याद रखिएगा दो चीजों का प्रोडक्ट अगर गाइज कांस्टेंट हो जाए तो याद रखिएगा वो रेशियो एक दूसरे का पलट देने से मिल जाएगा। देख लो ना, तो ये चार अनुपात पाँच को पलट दोगे पाँच अनुपात चार हो जाएगा, क्योंकि इन दोनों का प्रोडक्ट अभी नहीं बदलेगा, कांस्टेंट है। तो इसी बात का फायदा चाहो तो वहां भी उठा सकते हो तुम, तो उठा देते हैं, चलो देख लेते हैं। देखिएगा, देखो कैसे भी सेम बात है वहां पर, हालांकि इतना नहीं करूंगा, वहां पे मैं और भी तुमको तरीका बताऊंगा, सब सवाल करने का हमारे पास बहुत सारा तरीका है, ठीक है। बट हम वो तरीका जो तुम्हारे दिमाग में हमेशा के लिए छप जाए, हम उस पर चर्चा करते हैं। हम बोले भाई पच्चीस परसेंट पेट्रोल का दाम इंक्रीज हो गया, हम बोले हाँ सर। चलिए यहाँ पे मैं बात जो बोल रहा हूँ सुनो सर, पच्चीस परसेंट का fraction वैल्यू याद है? अरे सर याद है सर, एक बटे चार होता है। हम बोले ये नीचे वाला याद है ना, ओरिजिनल मान होता है, मतलब सर ये ओरिजिनल प्राइस है, है ना, यहाँ पे ओरिजिनल, ठीक है, प्राइस होगा। प्राइस की बात कर रहा, प्राइस हो जाएगा। ओरिजिनल प्राइस का मतलब पहले वाला प्राइस, मतलब समझिएगा सर। और सर ये चार का पच्चीस परसेंट मतलब एक है, इसका मतलब पहले चार रुपया था, अब एक रुपया से बढ़ गया। पच्चीस परसेंट बढ़ने का मतलब एक बढ़ जाना, मतलब सर पहले इसकी प्राइस चार रहा होगा, अब एक बढ़कर कितना हो गया, पाँच। तो भाई अभी क्या बोले थे हम, अगर ये एक सवाल बोला था सर ये तो कांस्टेंट है, ये तो बदलेगा नहीं, हम बोले बहुत बढ़िया नहीं बदलेगा, तो, तो इसको पलट दिया जाए सर, हम बोले पलट देते हैं लो, तो पलट देंगे कितना हुआ वो पाँच बटे कितना चार। सवाल बोला सर कि इसकी कंजम्पशन कितना परसेंट कम हो जाए, रुक जाओ, पहले तुम जब चार था तो तुम पाँच किलो खरीदता था, अब चार किलो खरीद रहा है तो रुक जाओ, तुम कंजम्पशन में कितना कम किया तुम बताओ। सर पहले पाँच खरीदते थे अब चार खरीद रहे हैं, हम बोले सर एक किलो का कमी हो गया। हम बोले एक किलो का कमी तुम किए किस पे हो? सर पाँच पर किए हैं, तो उसको नीचे लाओ बाबू और गुने क्या कर लो तुम, सौ कर लो, तो सर पाँच से कटा दो बीस बार में, इसका मतलब सर जानते हो, हम बोले क्या बीस परसेंट की कमी, सर बीस परसेंट की कमी किया होगा। कौन सा ऑप्शन है? ऑप्शन नंबर क्या बोलो फर्स्ट। बात क्लियर हुआ कि नहीं? ये भी एक तरीका है। हम बोले हाँ सर। अब इससे भी स्मार्ट तरीका बता दूं क्या, फार्मूला नहीं, किताबी ज्ञान नहीं, रुको इसको जल्दी से तुम भी लिख लो सीधा सीधा। सर इतना नहीं करेंगे तो हम बोले बता रहे हैं ना बबुआ, तुम काहे टेंशन लेता है, है ना, बता रहे हैं ठीक। तुम, तुम मेंस का भी तैयारी, तुम कहीं मत जाना, हम बता रहे हैं, तुम्हारे लिए जी जान लगा देंगे हम लोग। Competition Community की पूरी टीम रात दिन तुम्हारे लिए मेहनत कर रही है, याद रखिएगा, कहीं मत जाना तुम, ठीक, तुमको मैथ समझाने का मीनिंग बदल दूंगा। सर क्या करोगे? हम बोले सुनो, एक जबरदस्ती का तरीका सुनो, प्राइस बढ़ती है क्या होता है, खर्च बढ़ जाती है मेरे भाई। हम बोले हाँ, तो भाई हमें जबरदस्ती खर्च को ही क्या एक्सपेंडिचर को मतलब खर्च, जबरदस्ती खर्च को तुम सौ मान लेना, जबरदस्ती। हम बोले हाँ, ये इधर मान लेता हूँ सर, जबरदस्ती मान लेना। हम बोले हाँ जबरदस्ती मान लूंगा, समझो इधर, ठीक है। देखो जबरदस्ती खर्च को सौ मान लो। अब क्या होगा, अगर वो प्राइस बढ़ाए ना तो तुम खर्च बढ़ा दो जबरदस्ती। हाँ सर बीस परसेंट बढ़ा था, पच्चीस परसेंट बढ़ गया था। हम बोले हाँ, लो हम बढ़ा दिए पच्चीस परसेंट, तो सर पच्चीस परसेंट बढ़ा देंगे मतलब क्या हो जाएगा, एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस। सर बाद में पता चलता रहे भैया बढ़वे नहीं किया था, ये तो कांस्टेंट था। हम बोले यार हम तो बढ़ा दिए, अच्छा कोई बात नहीं है, हमसे गलती से बढ़ गया तो वापस से हम घटा देंगे, उतना ही कर देता हूं। बाद में पता चला रे सब बढ़वे नहीं किया, हम तो बढ़ा दिए। हम बोले रुको एक सौ पच्चीस से तुम सौ पर आओगे तो कितना कम करना पड़ेगा? अरे सर पच्चीस कम करना पड़ेगा। हम बोले पच्चीस तुम किस पे कम किए? सर एक सौ पच्चीस पे, तो नीचे लिखो ना एक सौ पच्चीस, तो सर कटा दूं? हम बोले हाँ, एक बटे कितना पांच और गुने बाबू कितना कर देना सौ, क्योंकि तुमको percentage चाहिए इसलिए सौ कर रहे हो तुमको ना। तो सर ये तो बीस परसेंट हो गया। हम बोले लो आंसर आ गया कि नहीं? देखो अब एक लाइन में बिना पेन चलाए आंसर आ गया तुम्हारा। जबरदस्ती खर्च को सौ मान लो, अगर प्राइस बढ़ेगा इसको बढ़ा दो, अगर प्राइस घटेगी तो इसको घटा दो, और बाद का लाइन देख लेना, ठीक है। चलो जल्दी से अगला सवाल गाइज, आपकी सब शॉर्ट ट्रिक है यार ये सब सब, इसके लिए तुमको है ना मेरी सेशन देखो, तुम लोग सेशन देखते रहो, मजा आ जाएगा। सर अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे क्या है देख लो। ये सवाल देखो बहुत उम्दा सवाल है यार, ये प्राइस वाला सवाल तुम्हारा पीछा छोड़ेगा नहीं और तुम लोग फॉर्मूला लगा लगा थक जाते हो, लेकिन आज नहीं लगाने दूंगा मैं, ठीक। आओ सर ये क्या है, सेब की कीमत में बीस परसेंट की कमी के कारण एक व्यक्ति तीन सौ बीस रुपये में जानते हो सर सोलह सेब अधिक खरीद लेता है। ए तो बोला किस बताइए ना, ऐसे ऐसे दस सेबों की घटी हुई दर क्या होगी यानी कीमत क्या होगी। अरे भाई बताऊं, हम बोले तुम पूरा सवाल से एक बात पूछ लो, ए एक्स वाई नहीं हमको नहीं पता, हम एक बात तुमसे सवाल पूछेंगे तुम बताओ यार, ये सोलह एप्पल जो इसको अधिक मिल गया क्यों मिला, इसके लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है? आपका जवाब होगा कि सर ये द, ये बीस परसेंट ना, ये बीस परसेंट कमी होती ना इसको सोलह एप्पल मिलता। क्यों? क्योंकि इसके तीन सौ तीन सौ बीस रुपये दिए पहले भी खर्च करता था, तीन सौ बीस रुपये आजो खर्च कर रहा है, बट ये सेब इसको इसलिए एक्स्ट्रा मिल रहा है मेरे दोस्त क्योंकि बीस परसेंट मार्केट में प्राइस कम हो गई है। हम बोले अच्छा बेटा यही बीस परसेंट रिस्पॉन्सिबल है। हम बोले किसका बीस परसेंट मेरे भाई? सर तीन सौ बीस का। हम बोले अच्छा लो, ए पेन मत चलाना कोई, किसी भी नंबर का बीस परसेंट निकालने के लिए हम क्या बोले, उसके एक डिजिट के बाद पॉइंट चिपका दो। तो सुन लो तीन सौ बीस का दस परसेंट होता है बत्तीस और बीस परसेंट के दो गुना कर दो मतलब चौसठ। तो हम बोले भाई सुन लो, हालांकि तुम बोलेगा तो हम निकाल देते हैं, लेकिन तुम लोग ऐसे मत क्या करना, हमसे सीखा करो कैसे पेन से बिना चलाए क्वेश्चन करते हैं, ठीक है। ये देखो जीरो जीरो हट गया, बत्तीस दूनी चौंसठ, ये हम लोग ओरल बोलेंगे। हम बोले भैया सुन लो, ये चौंसठ रुपया रिस्पॉन्सिबल है, ये चौंसठ रुपया। हम बोले हाँ, इसका मतलब समझ में आ गया सर, ये चौंसठ रुपया ही सोलह एप्पल का कीमत होगा, ठीक है। तो हम बोले ठीक है बाबू सुनो यहाँ पे, तो सोलह एप्पल का कीमत कितना है? अरे सर चौंसठ रुपया है। हम बोले चार से कर, सोलह से कराओ चार बार में, मतलब सर एक एप्पल का कीमत कितना हो गया? हम बोले बाबू चार रुपया हुआ यार, चार रुपया हुआ। सर ऐसे ऐसे दस एप्पल पूछा, हम बोले तो क्या एगो जीरो नहीं चिपका देंगे, एक को दस बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा सर, एक जीरो इधर चिपका दीजिए और एक जीरो इधर चिपका दीजिए सर, तो चालीस रुपया आंसर हो गया बाबू। देख लो कौन सा टिक करोगे, ऑप्शन नंबर सी। तुम लोग पता नहीं क्या क्या इसके लिए करते हो यार, समझो इस बात को, ठीक है। डन हुआ गाइज, क्लियर रहा। अगर अच्छा लगा सब शॉर्ट ट्रिक, अच्छा लग रहा है सेशन गाइज, तो लाइक और सेशन जरूर करना, कमेंट करके बताना सेशन कैसा लग रहा है, क्योंकि याद देखिए मैं आपके लिए मेंस के लिए सेशन लेके आऊंगा, ध्यान रखना। तो आपकी कमेंट गाइज हमें मोटिवेट करती है, है ना, रात रात मेहनत करने के लिए, ठीक। तुम टेंशन ना लो। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे गाइज ये रहा, ठीक है। सर ये सवाल सब टाइप है, अलग अलग टाइप है गाइज, मैं अलग अलग है ना टाइप लिखूंगा क्या, तुम नोट्स बना लेना प्रॉपर वे में, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक। सर ये सवाल क्या है, उम्दा सवाल है गाइज, इस तरह का सवाल आपको पेपर में अक्सर मिल जाता है और आप पता नहीं गलतियां करा जाते हो, ठीक है, नहीं करेंगे सर। बोला सर एक देखिए, एक पॉजिटिव कोई नंबर है, एक यहाँ पे धनात्मक संख्या होगा, सकारात्मक लिखा गया, गूगल का ये सब कमाल है भैया, गूगल पता नहीं क्या क्या बना देता है, ठीक है। सर एक पॉजिटिव नंबर को बाय मिस्टेक नौ से मल्टीप्लाई हो गया instead of being divided by नौ, मतलब एक संख्या को नौ से भाग देना था और गलती से गाइज हम क्या किए पता है, नौ से गुना कर दिए। तो सर हमारे मिस्टेक की वजह से हमारे कैलकुलेशन में एक कितने percent का एरर आया, भाई पूछा था find the error percent in calculation, तो हमारे कैलकुलेशन में कितने percent की एरर आई ये आपको बताना है। मेरे दोस्त एक लाइन में बताऊं क्या, एकदम बिना फार्मूला क्या, सुनो हम बोले पहले पहले तो संख्या मान लो सर, ये लेट नंबर क्या होगा सर, हम बोले नंबर मानने तरीका बोलूं, अगर कोई संख्या में नौ से मल्टीप्लाई नौ से डिवाइड करने की बात करें तो उस संख्या को नौ ही मान लेना। अगर कोई नंबर दस से डिवाइड दस से मल्टीप्लाई करने की बात करें मेरे दोस्त, तो नौ संख्या को दस ही मान लो। हम बोले बहुत बढ़िया, तो ये नंबर को हम क्या मान लेंगे गाइस, नौ मान लेंगे। अब सुनना ध्यान से, सुन लो ध्यान से, हम बोले पहले और बाद, ताकि ये लिख दूंगा ताकि तुम्हारे है ना समझने में बड़ा आसान हो जाए। पहले क्या था, पहले था कि सही या गलत लिख दो ना यार, छोड़ो पहले बात, छोड़ो इस बात को, मुद्दे की बात कर लेते हैं ना सर। हम बोले क्या, बोले सुनो, सही क्या है और गलत क्या है, सही और गलत, क्योंकि हमने कुछ गलती किया है क्या है सर। सही ये होता कि एक संख्या नौ था, इसको संख्या मान लिए थे भैया सर, इसको नौ से हम डिवाइड करते और यहाँ पे रिजल्ट हमको क्या मिलता, एक। हम बोले गलती क्या किया तुम सर, ये संख्या नौ है, इसको नौ से गुना कर दिए और हमारा रिजल्ट कितना मिल गया, एटी वन। तो बाबू कितना percent का एरर आया कैलकुलेशन में ये बताना है। कई बच्चे मिस्टेक कर जाओगे, रुक जाओ मैं आपसे सवाल पूछूंगा अभी। पहले एक होना चाहिए, आ कितना गया सर, एटी वन आ गया। हम बोले कितना बढ़ गया, अरे सर ये अस्सी बढ़ गया, अस्सी अस्सी। हम बोले अस्सी किस पे बढ़ गया, कोई एटी वन पे मत बोल देना, क्यों? 81 में 80 जोड़ेगा एक सौ इकसठ हो जाएगा, है क्या एक सौ इकसठ? नहीं है सर। तो ये एक का इंक्रीमेंट किस पे होगा गाइज? 80 का इंक्रीमेंट एक पर हुआ, इसलिए एक को नीचे रखिएगा ना कि 81 को। और गुना क्या करेंगे मेरे दोस्त? 100 कर देंगे सर। तो यहां से क्या हो जाएगा मेरे दोस्त? 8000% हो जाएगा, है ना। तो 8000% कह रहा है, कौन सा ऑप्शन है गाइज? ऑप्शन नंबर कौन सा गाइज? आप देख सकते हैं बी, ठीक है सर। इसका कोई फॉर्मूला होगा क्या? हम बोले फिर बोलते हैं फॉर्मूला हम बना देंगे, तुम बना दोगे, लेकिन कॉन्सेप्ट सिखा करो, फॉर्मूले नहीं, कोई मतलब नहीं है यार, समझो इस बात को। अरे यार पहले हम लोग आए कि फॉर्मूला आया, तुम ही बताओ, पहले हम लोग आए ना यार। तो सर हम बना दे, हम बोले तुम्हारे सामने में सर ये क्या है? हम बोले एरर percent. लो तुम्हारे सामने फॉर्मूला बनाता हूं, एरर percent क्या करना, हम बोले सुनो दोनों के बीच का डिफरेंस, ठीक है, तो डिफरेंस लिख लो सर, डिफरेंस, ठीक है, बिटवीन बोथ रिजल्ट लो ना, दोनों के बीच का डिफरेंस, बोथ रिजल्ट, समझो इधर बोथ रिजल्ट अपॉन सही रिजल्ट, हमेशा अपॉन गाइज सही रिजल्ट, ठीक है, हमेशा अपॉन सही रिजल्ट और गुने क्या 100, मतलब कुछ मत करना, आंख मूंद लेना, दोनों का डिफरेंस अपॉन जो सही वाला वैल्यू होगा उसको नीचे रख दो, गुना 100 कर दो, फॉर्मूला बन गया। देख रहे हो, उम्मीद करते हैं क्लियर होगा। जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिएगा गाइज। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा, देख लो क्या खूबसूरत सवाल है यार, बहुत उम्दा सवाल है। पता नहीं आप लोग इस सवाल को कैसे करोगे, लेकिन बहुत उम्दा सवाल है, ठीक। चलिए देखते हैं गाइस किस तरह कर सकते हैं सवाल को, ठीक है। आइए सर, दो क्या टेलर है, एक्स और Y were paid by their employee for rupees total of इतना। देखो दो टेलर है, एक टेलर का नाम एक्स है और दूसरा टेलर का नाम वाई है। ये लोग दोनों अपने एम्प्लॉय को टोटल जो है सो पर वीक देता है कितना, 550 रुपये, मतलब दोनों मिलकर कितना दिया, 550 रुपये। इसका मतलब समझो x प्लस वाई का मान कितना दिया, 550। सर इसको अलग अलग बांटना है, हम बोले रेशियो पढ़ा चुका हूं, जो बच्चे आप लोग नहीं देखे और रेशियो जाके देखो, मजा आ जाएगा आपको। तो रेशियो में क्या बोले थे हम कि सर बांटने की जब बात आएगी उस केस में आपको पास रेशियो होना मेरे दोस्त जरूरी है। सर रेशियो, हम बोले हाँ रेशियो रहेगा, बांट देंगे भैया, पता चल जाएगा। आगे बोला है, आगे ये लाइन दिया ratio, the amount of X is 120% of the goal amount of Y, साफ साफ हिंदी बोल दिया है, ठीक है। एक्स की राशि वाई की दी गई राशि का कितना 120% हो। हम बोले लाइन सुन लो, एक्स का 120% जो है बे 120% percent के बाबू क्या करेंगे सर, 100 नीचे लाएंगे ना, बराबर क्या हो जाएगा सर, वाई होगा। एक्स का 120% जो है सो किसके बराबर होगा दोस्त, वाई के बराबर। कैंसिल करूं क्या? अरे करना पड़ेगा मेरे भाई। सर ये हो जाएगा 6, ये हो जाएगा 5, तो क्या करें हम बोले सुनो, या तो x को उधर ले आओ तो y को उधर लाओगे तो ये सब उधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये इधर मल्टीप्लाई डिवाइड हो जाएगा। तो लो यहीं पे लगा दूं, हम बोले हाँ x ये y को इधर डिवाइड कर दिए, अब क्या होगा, जो इधर डिवाइड उधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, ऊपर चला जाएगा और 6 नीचे आ जाएगा। इसका मतलब बात समझे? हम बोले हाँ सर समझ गए ना कि x अपने इंप्लॉय को 5 रुपया दिया और y अपने इंप्लॉय को मेरे दोस्त कितना दिया, 6 रुपया। हम बोले एक चीज बताओ ये क्या है भैया, ये, ये, ये 5 रुपया दिया और ये 6 रुपया दिया, तो टोटल 11 रुपया ने दिया।
हैं? यहाँ देखो, यहाँ पे देखो, हम बोले भैया एक चीज बताओ, एक्स ने दिया पांच रुपया और वाई ने दिया अपने एम्प्लॉय को छह रुपया, टोटल कितना हुआ? अरे सर टोटल हुआ ग्यारह रुपया। और सवाल वाला नहीं भैया ग्यारह रुपया नहीं दे रहे तो पांच सौ पचास दे रहा है। हम बोले मेरा ग्यारह का मान तेरे पांच सौ पचास के बराबर होगा, तो लो चिपका दे रहा हूं। सर हमारा ग्यारह, हमारा टोटल तुम्हारे टोटल के बराबर, सर हमारा ग्यारह का मान तुम्हारे पांच सौ पचास के बराबर, तो पेन क्यों चला रहे हो? सर एक का मान कितना हो गया पचास, और पूछा किसका था पता है सर, वाई कितना अपने इंप्लॉय को दिया? बोले भाई वाई छह का, छह के बराबर दिया, छह के बराबर, तो सर छह रेशियो वन बनाओगे क्या? हम बोले अरे भैया छह गुने पचास मतलब कितना, छप्पन छह तीन सौ, तो सर तीन सौ रुपया दिया किसने, बी ने, थी वाई ने। तो आंसर मार दो, देख लो, सिंपल सी बात है मेरे दोस्त, इससे आसान क्या बताऊं बताऊं, ठीक है। जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिएगा, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे ये रहा, ठीक है। चलो सर क्या है सवाल बताओगे क्या? हम बोले एकदम बहुत ही उम्दा और आसान टाइप का सवाल है मेरे दोस्त। आप में से ज्यादातर बच्चे क्रिकेट का बड़ा दीवाना रहते हो यार, सीख लो। तुम कितने रन बैट, तुम बैटिंग तो करने चल जाते हो, रन बनाते हो, लेकिन तुमको पता नहीं चलता कि हम उसको कैलकुलेट कैसे करेंगे percentage में अगर पूछ देंगे तो। आओ तुम्हें अपना क्रिकेट जो खेलते हो उसका रन का कैलकुलेशन बता दूंगा। एक बैट्समैन ने टोटल एक सौ चौहत्तर रन की पारी खेल दिया, उसमें से उन्होंने बीस गो चौका मार दिया, चौका मतलब समझ रहे हो ना, फोर बाउंड्री, और सर छक्का कितना मारा बेटा, है ना, छह गो छक्का मारा उन्होंने, ठीक है। तो बोला कि बताओ कि what percent of his runs were scored by the boundaries, तो ये बाउंड्री से वो कितना रन स्कोर किया, टोटल तो चौहत्तर किया कि नहीं भैया, लेकिन बाउंड्री मारकर कितना percent रन लाया। हम बोले जिसको पूछेगा उसको ऊपर, जिसके रिस्पेक्ट में पूछेगा उसको नीचे रखेंगे। तो रिस्पेक्ट क्या, टोटल मार्क्स टोटल ही तो आएगा ना, क्या नीचे आएगा। तो रुको, स्कोर बाई है ना, देखो स्कोर है ना, स्कोर्ड बाय बाउंड्री, सुन लो भैया, ठीक है, बाउंड्रीज के द्वारा। बोले क्या मारा, कितना चौका मारे हो? बोला सर बीस मारे। तो लो ना बीस गुने चार, सर कितना छक्का मारे हो तुम, छह गुने कितना छत्तीस, तो अस्सी और छत्तीस का मतलब बताओगे सर एक सौ सोलह रन। हम बोले बस, तो भाई एक सौ चौहत्तर में तुमने बाउंड्री से कितना मारा एक सौ सोलह, अब वही तुम percentage पूछ रहे हो तो लो निकाल देता हूं percentage. भाई जिसको पूछोगे उसको ऊपर रखेंगे। हम बोले बहुत बढ़िया सर, जिसके रिस्पेक्ट में हम बोले टोटल रन क्या रखोगे, एक सौ चौहत्तर नीचे रख दो भैया, गुना क्या कर दोगे बोलो सौ कर दोगे। सर किससे कट जाएगा, हम्म, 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 किससे कटेगा, इसका आधा करोगे अंठावन, हाँ अंठावन गुने तीन आठ तीन चौबीस, ठीक है सुन लो, कट गया कट गया कट गया, अंठावन गुने दो, अंठावन गुने तीन और दो बटे तीन का मतलब ही पढ़ाया था कितना, छियासठ सही दो बटे तीन percent, मतलब सर टोटल स्कोर का छियासठ सही दो बटे तीन percent मेरे दोस्त वो बाउंड्री से मारा है। बात क्लियर हुआ कि नहीं? तो जितना रन बाउंड्री से मारे उसको ऊपर रख दो, टोटल रन को नीचे करो, बात खत्म, ठीक है। चलिए कुछ और सवाल गाइस, ताबड़तोड़ बैटिंग करेंगे हम लोग आज।
अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे ये रहा। सर इस तरह सवाल अभी आपको व्यापम में भी पूछा गया था गाइज, कई बार आपके अलग अलग एग्जाम्स में पूछे गए, कई बार एसएससी में पूछा गया है सर इस तरह सवाल। हालांकि आपके जो व्यापम में सब पूछा गया तो उन्होंने सवाल गलत सेट कर दिया था, ठीक है। लेकिन आइए हम बताते हैं सही सवाल क्या है और इस सवाल को कैसे आप जल्दी से निपटा दोगे। याद रखिएगा दुनिया की हर एक नंबर, हर एक चीज अपने आप में कितना होता है सर, सौ percent होता है। सर एक नंबर का न्यूमरेटर या fraction की बात कर सकते हो, है ना, अंश भिन्न, ठीक है सर। पी वाई क्यू के मतलब दिमाग में आ रहा है, fraction का मतलब सर पी वाई क्यू के फॉर्म में चल रहा है, या तो एक्स वाई तुम जो मान लो, ठीक है। हम एक्स के चक्कर में नहीं पढ़ते हैं, ठीक है, तुमको पढ़ना बेटा पढ़ो, ठीक। सर कोई fraction है, हम बोले हाँ fraction के मान लिया हूं, लो पी वाई क्यू है भिन्न, हम मान लिए हैं। सवाल क्या बोला सर, इसके न्यूमरेटर यानी अंश को कितना से बढ़ा दिया, 140 percent से, 140 percent से बढ़ा दिया। और तुम यही गलत करते हो, तुम पता क्या करते हो, गुने 140 लिख देते हो। अरे भैया 140 होगा है, पहले तो अपना अपना सौ पर सुनो, 20 percent से बढ़ा देना मतलब 120 लिखते हो कि नहीं सर, 40 percent बढ़ा देने का मतलब 140 लिखते हो कि नहीं, मतलब 100 पहले से रहता तुम्हारे पास, तो यहाँ पर 140 percent है तो 240 ना होगा मेरे भाई, क्यों, 100 percent अपना और 140 percent इसका, तो यहाँ पे गुना किससे करोगे, यहाँ पे 240 percent करना, मतलब जितना बोलेगा उसमें 100 जोड़ के करना, नहीं तो गड़बड़ा जाएगा तुम्हारा मामला। कई बच्चे आप में से 140 से मार देगा, हैं। आओ सर डिनोमिनेटर में क्या हुआ है सर, डिनोमिनेटर को बढ़ा दिया 200 percent से, तो हम लिखेंगे कितना, 300, 100 अपने से जोड़ देंगे, क्यों, अपने आप में 100 percent तो पहले से था मेरे भाई, और 100 percent दो सौ percent और, तो मतलब क्या हो जाएगा 300 percent, तीन सौ percent. सर जैसे इसको बढ़ा दिए तो ये fraction बदल गया, हम बोले क्या बदल गया सर, ये बदल करके हो गया चौदह बटे मेरे भाई सत्ताईस। अब लिपटाओ क्या, percent से percent को टाटा बाय बाय करो सर, 60 का टेबल पढ़ लो, छह चौका चौबीस, छप्पन छह तीस, सर ये दो से इधर कटाओ, दो बार में दो से कटाओ मेरे दोस्त, सात बार में। अब क्या करें, कुछ कटेगा? बोले नहीं, अब गुना करो। ए सर ये देखो, सुनो सुन लो कैलकुलेशन, बराबर के इधर साइड में जो डिवाइड में उधर जाकर के इंटू में हो जाता है, और जो इंटू में हो जाकर उधर डिवाइड हो जाता है। बेसिक बात सतवां क्लास का तुम पढ़ के आया होगा सर, ठीक है पढ़ लिए। पी वाई क्यू का मतलब क्या होगा, हम बोले बेटा इधर समझो, सात बटे कितना सत्ताईस, सर ये पांच उधर जाके इंटू हो जाएगा और ये सर दो इधर आकर डिवाइड हो जाएगा, तो रुक जाओ सर, इसका मतलब आंसर क्या हो जाएगा, पैंतीस बटे चौवन। कौन सा ऑप्शन है भाई, रुक जाओ, पैंतीस बटे चौवन कौन सा आंसर है मेरे भाई, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, कौन सा ऑप्शन है सर, ऑप्शन नंबर ए, टिक करो आगे निकलो, ठीक है। चलिए फटाफट से उम्मीद करते हैं गाइज आपको बहुत ही सिंपल भाषा में मैं आपको percentage पढ़ा रहा हूं। अगला टॉपिक प्रॉफिट लॉस पढ़ाऊंगा, आग लगा दूंगा, याद रखिएगा। प्रॉफिट लॉस पढ़ाने का तरीका बदल दूंगा, सोचने का तरीका बदल दूंगा, ठीक है। जल्दी से अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे आने वाला है।
ये रहा अगला सवाल, ये रहा गाइस आपके अगला सवाल। देखिए सोचते क्या है हम लोग किस तरीके से इसको डील करेंगे आपके सामने बताता हूं। बोला सर देखिए एक शहर की पॉपुलेशन जो है सो हर साल 25 परसेंट से बढ़ रही है और आज का प्रेजेंट पॉपुलेशन कितना है मेरे भाई? सर तेरह हजार है। बहुत बढ़िया। तो बोला सर एक साल के बाद क्या होगा? हम बोले दो साल के बाद पूछते हैं, तीन साल के बाद बनाते हैं एक ही तरीके से, ठीक है। हम बोले कोई बच्चा पैर नहीं चलाना सर, पच्चीस परसेंट बढ़ जाएगा मतलब एक सौ पच्चीस हो जाएगा, ठीक। हम बोले बहुत बढ़िया, वेल डन। सर अभी कितना है? तेरह हजार। कितना बोले दोस्त? तेरह हजार। सर पच्चीस परसेंट बढ़ जाना मतलब एक सौ पच्चीस हो जाना, मतलब एक सौ पच्चीस बटे गाइस कितना? सौ। सर पच्चीस से कराइए, पांच बार में पच्चीस से कराइए बाबू कितना? अरे काहे करा रहे हो भैया, काहे कर रहे हो? जीरो जीरो लिटाओ ना, मत करो इसको, रुक जाओ, इसको मत करो, हम बता रहे हैं। ये कैंसिल जो करोगे ना तो रुक जाओ, हम बता रहे हैं। कैलकुलेशन आसान करना सीखो, क्योंकि तुम लोग टेबल जब इस्तेमाल करो ना ज़्यादा मजा आएगा। सर एक सौ पच्चीस बटे कितना? सौ। भैया दो जीरो से दो जीरो घर जाओ तुम लोग, ठीक है। आओ तेरह का टेबल आता है हमारा सर, आता है ना। हम बोले हे फिर रुको, तेरह का टेबल पढ़ो। तेरह पच्चीस पैंसठ का पाँच कैरी छः, तेरह आदमी छब्बीस, छब्बीस और छः बत्तीस का दो, कैरी कितना हो गया तीन, तेरह का तेरह और तीन कितना हो जाएगा सोलह, और एक जीरो वेट कर रहा था चिपका देना। कौन सा ऑप्शन है देख लो, सोलह दो सौ पचास, सोलह दो सौ पचास, ऑप्शन नंबर डी। बात क्लियर हुआ क्या? एक लाइन का सवाल है सर। दो साल के बाद पूछता तो क्या करते? हम बोले एक बार और एक सौ पच्चीस बटे सौ से गुना कर देते। सर तीन साल के बाद पूछता तो क्या करते? हम बोले तेरह हजार गुने एक सौ पच्चीस बटे सौ, एक सौ पच्चीस बटे सौ और एक सौ पच्चीस बटे सौ करते, ठीक। चलो अब आगे, अच्छा एक बार रुक जाओ, हमने रहा नहीं जा रहा, बताता हूँ, रुक जाओ। अगर ये सवाल बोलता तुमको कि पहले साल 25 परसेंट बढ़ रहा है और दूसरे साल 25 परसेंट घट रहा है, तब क्या करते? हम बोले सुनो एक सौ पाँच बढ़ रहा मतलब एक सौ पच्चीस बटे सौ और पच्चीस परसेंट घट रहा मतलब पचहत्तर बटे सौ कर देते, याद रखिएगा, ठीक है। तो घटे या बढ़े फॉर्मूला नहीं लगाएंगे। आगे अगला सवाल गाइज आपकी स्क्रीन पे ये रहा। सर ये सवाल क्या बोल रहा है? हम बोले तो पढ़ते हैं, उम्दा सवाल है, बहुत खूबसूरत सवाल है। बोला विद्यालय में लड़कों तथा लड़कियों की संख्या का अनुपात तीन अनुपात कितना है? दो। सर यदि बीस प्रतिशत लड़के तथा चालीस प्रतिशत लड़कियां क्या छात्रवृत्ति प्राप्त करते हैं तो छात्रवृत्ति प्राप्त नहीं करने वाले विद्यार्थियों की प्रतिशत क्या होगा? हम बोले भूलिएगा मत, percentage पढ़ रहे हैं सर, ये बॉयज रहा सर, ये गर्ल्स रहा, इसका रेशियो कितना दिया? तीन अनुपात कितना? दो। हम बोले मानने दो, ये कुछ भी बोले हम अपने हिसाब सवाल को घुमाएंगे भैया, क्या करूंगा? हम बोले इसको तुम क्या कर लिया, तीन और दो है, तीन और दो है ना, इसको तुम तीन सौ और दो सौ मानो। क्यों सर? सवाल आसान करने के लिए मेरे भाई, अपने मन से, तुम्हारा मन हमारा मन, हम जो मान लें, ठीक है, सवाल पे गलत नहीं होगा सर। हम अच्छा रुको, अलग पेन चलाता हूँ, नहीं तुम बोलेगा सर ये क्या कर दिया आप, ठीक है बाबू सुनो इधर, दो जीरो चिपका दिए, तुम्हारा मन तुम तीन तीन जीरो चिपका देना, सवाल गलत नहीं होगा। मतलब हम ये मान लिए बॉयज तीन सौ है और गर्ल्स दो है सौ है, ठीक है। अब बोलो सुनो, स्कॉलरशिप जितना प्राप्त किया वो छोड़ दो क्योंकि वो पूछा ही नहीं है। पूछा क्या है?
सर जो प्राप्त नहीं किया है। भैया रुको, कहाँ है तुम? हाँ कौन? बॉयज को कितना मिला है? बीस परसेंट, मतलब सर अस्सी परसेंट लड़का को मिलवे नहीं किया, तो, तो अस्सी परसेंट निकाल दें, हम बोले निकाल दो, तो अभी फिर बोले थे ना तुम पेन मत चलाना, इसका दस परसेंट मतलब तीस और गुने आठ कर देंगे, अस्सी परसेंट मतलब आठ दिया चौबीस, मतलब सर तीन सौ में दो सौ चालीस बच्चे लड़के को नहीं मिला। सर लड़की को चालीस परसेंट मिला है, मतलब साठ परसेंट तो लड़की को मिलवे नहीं किया, तो साठ परसेंट इसका अलग से निकाल देता हूँ, देख लो। तो सर छः दूनी बारह, मतलब एक सौ बीस लड़की को नहीं मिला। हम बोले टोटल कितने बच्चों को नहीं मिला? सर नहीं मिला मतलब क्रॉस कर देता हूँ, रुक जाओ, क्रॉस मतलब नहीं मिला, तो बताओ सर को दो सौ चालीस सर प्लस एक सौ बीस, मतलब सर जानते हैं हम बोले क्या तीन सौ साठ बच्चे को मिलवे नहीं किया है। तो वही तो पूछा था कि कितने बच्चे को नहीं मिला, कितना परसेंट को नहीं मिला। बाबू जो पूछा उसको ऊपर रखेंगे और टोटल को नीचे रखेंगे। लो परसेंट बता दूं, बताओ सर तीन सौ साठ को नहीं मिला ऊपर किसके रिस्पेक्ट में? सर पांच सौ के रिस्पेक्ट में। क्यों पांच सौ कहां से आया? हम बोले तीन सौ और दो सौ नहीं माने थे। हम बोले बहुत बढ़िया। और सर गुना क्या करेंगे? हम बोले सौ करेंगे। रुको रुको, कहां जा रहे हो? हम्म सर ये बहत्तर परसेंट आ गया। हम बोले इसका मतलब सर बहत्तर परसेंट को तो मिला ही नहीं था। बहुत बढ़िया, कौन सा ऑप्शन है यार? ऑप्शन नंबर डी, टिक करो, आगे निकलो, समझ रहे हो कि नहीं? आगे निकलो, चलो हम्म चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए अगला अगला सवाल, ठीक है, चलिए आगे करते हैं। सब आप लोगों से बोलते हैं गाइस समझिएगा, एनर्जेटिक रहो यार, क्लास में एकदम फोड़ फाड़ दो, समझा? हम फिर बोलते हैं यार सुनो, जिंदगी तो यार कोई भी जी सकता है यार, कोई भी किसी तरह की जिंदगी जी लेता है, लेकिन जिंदगी ऐसे जियो कि वो एग्जाम्पल बन जाए तुम्हारे समाज में, समझ रहे हो कि नहीं? तुम्हारा कोई एग्जाम्पल देने लगे यार, हैं, समझो इस बात को, क्या मतलब यार। चलो कोई बच्चा अभी पता हमको सो के देख रहा होगा, तकिया मस्त लगा लिया होगा बाहर में, Mithun Sir जबरदस्त पढ़ा रहा है, हैं? कॉपी ले, कॉपी लेके बनाओ नोट्स अपना, एग्जाम के एक रात में पता नोट्स काम आता है, वीडियो नहीं काम आता है, समझ रहे हो मेरी बात? या तो जी जान लगा पढ़ लो भैया, नहीं तो फिर समझ लो ना घर चले जाओ, या तो जान लगा दो या जाने दो भाई, जिंदगी का दो ही तरीका, जान लगा दो या जाने दो, जिंदगी जीने दो ही वसूल है, ठीक है। सर ये सवाल करोगे? हम बोले ऐसे कर देंगे ना कि आजकल तुम भूलेगा नहीं कभी। ये सवाल का सुनो मेरा थ्योरी। बोला सर एक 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 परीक्षा एक परीक्षार्थी जो है, एक स्टूडेंट है, तीस परसेंट अंक प्राप्त करके पांच अंकों से क्या हो जाती है, अनुत्तीर्ण हो जाती है, मतलब फेल हो जाती है। और एक अन्य विद्यार्थी चालीस परसेंट अंक प्राप्त करता है और वो दस अंक जो है सो अधिक प्राप्त कर लेता है, किससे? आवश्यक मार्क्स से, मतलब मिनिमम जो पासिंग मार्क्स है दस मार्क्स ज्यादा ले आता है। हम बोले सर ये पासिंग पासिंग का क्या खेल रहे हो सर? हम बोले सुनो, एग्जाम्पल लो टेंथ क्लास का, अगर टेंथ क्लास में तुम और तुम्हारे दोस्त एग्जाम दिया तो क्या दोनों के लिए पासिंग मार्क्स अलग अलग निकाल देता है क्या? नहीं सर, वो तो लाखों बच्चों के लिए पासिंग मार्क्स बराबर होता है। हम बोले बस वही फंडा है। ऐसे सवालों करने का मेरे दोस्त, पासिंग मार्क्स को मन में पासिंग मार्क्स के बराबर करना, सवाल कभी गलत नहीं करोगे, मेरा चैलेंज है तुमसे, कभी गलत नहीं करोगे। सर तो कैसे करेंगे? हम बोले सुन लो, आपसे पूछूंगा, मैं नहीं बता रहा हूं।
एक कैंडिडेट तीस परसेंट नंबर लाया और ये फेल कर गया। कितने से फेल कर गया सर? पांच नंबर से फेल कर गया, पांच से फेल कर गया। इसका मतलब अगर इसको पांच नंबर हम और दे देते मेरे दोस्त तो इसको पास करा देते। फेल हो गया मतलब पांच नंबर दे दो, मतलब प्लस। आगे सर एक और लड़का था, हम बोले कौन? दूसरा का वाला कितना लाया? चालीस परसेंट। सर ये चालीस परसेंट जब लाया ना तो हम बोले तो सर ये दस नंबर मिनिमम पासिंग मार्क्स से ज्यादा ला लिया। हम बोले मेरे दोस्त ज्यादा नहीं चलेगा क्योंकि हमको पासिंग मार्क्स के बराबर करना है, तो ज्यादा लाया इसको घटा दो ना यार, घटा दो इसको, ठीक है। आओ इधर, आओ इधर, क्या करें, percentage वाले को एक तरफ ले जाओ और नंबर वाले को एक तरफ। सुनो भैया ये चालीस परसेंट में तीस घटा रहा हूं, समझो percentage को percentage में घटा दो। सर चालीस में तीस घटेगा कितना बचेगा? हम बोले मेरे भाई दस, और सुनो ये दस उधर माइनस में जाके जोड़ दो, कितना हो जाएगा ये पंद्रह। सर दस परसेंट का मान कितना हो जाएगा पंद्रह। बोला था sir what is the minimum marks required to pass, passing marks पूछा। सुन लो यहाँ पे दो ही बात पूछ सकता है एग्जाम में, या तो टोटल मार्क्स पूछता हंड्रेड परसेंट निकाल देना, या तो मिनिमम पासिंग मार्क्स पूछेगा, या तो पासिंग परसेंट। यही तीन सवाल यहाँ से पूछता, याद रख लो। सर टोटल मार्क्स पूछता तो हंड्रेड परसेंट निकाल देना, वो नहीं पूछा है। हम बोले क्या पूछा है, तो लो ना यही से सवाल खत्म। क्या कर रहे हो तुम लोग यार, खत्म करो। सर क्या करूं, हम बोले बताओ। सुन लो क्या पूछा था यहाँ पे, what is the minimum marks required to pass. Sir दस परसेंट का मान कितना हो गया पंद्रह, ठीक। हम्म, <clears throat> अब यहाँ पर यहाँ दस चौक चालीस है, ऑप्शन में मैं कुछ लगता चेंज करना भूले थे क्या, क्योंकि उत्तीर्ण होने के लिए आवश्यक न्यूनतम अंक कितने होंगे, तो अंक पूछा। हम बोले एक ही बात समझो यहाँ पे कि दस परसेंट का मान कितना हो जाएगा पंद्रह, तो सर यहाँ पे देखो, तो यहाँ पे देखो तीस परसेंट का मान तुम बताओ ना यार, दस परसेंट का मान पंद्रह, तो ये तीस परसेंट का मान कितना हो जाएगा बोलो, हैं पंद्रह तिया कितना हो जाएगा पैंतालीस प्लस पाँच, हमारा पचास आ रहा है यार आंसर है। यहाँ से निकाल के देखो, रुक जाओ, दस परसेंट का मान पंद्रह, सुन लो दस परसेंट का मान कितना पंद्रह, तो पंद्रह चौका साठ में से दस जगह पचास, हमारा आंसर पचास आ रहा है। हमारा तो कोई ऑप्शन गलत सेट कर दिया हूँ क्या मैं, हो सकता है, फिर पढ़ लो एक बार क्या, हालांकि आंसर गलत नहीं हो सकता मेरा, रुक जाओ। एक कैंडिडेट तीस परसेंट मार्क्स लाया, फेल हुआ पांच मार्क्स से, एंड अदर चालीस परसेंट लाया, got ten marks more than, सही है, सही है, पचास आना चाहिए, ठीक है। वो आंसर कहीं मिस्टेक हो गया होगा, चेक कर लें एक बार, ठीक है दोस्त। चलो एक बार चेक कर लूंगा हम भी, तुम भी चेक कर कमेंट में बता देना, ठीक है। आइए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे गाइस ये रहा। सर ये सवाल बताया, अरे खूबसूरत सवाल है यार, मजा आ जाएगा सवाल करके, मजा आ जाएगा। एक स्टूडेंट पता है तीस परसेंट जो है सो खर्च करता क्या ऑफिस क्या स्कॉलरशिप किसना तीस हजार का, तीन हजार का सॉरी, किस पे, फूड पे, समझो फूड पे। हम बोले ठीक है, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है। इसको ना कहाँ चला गया भैया, कहाँ चले जाते, रुक जाओ रुक जाओ, सुनो सुनो, very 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 important important important, ठीक है।
सवाल इतना इंपॉर्टेंट है ना, इसको लिख लो तुम लोग, ठीक है। सर तो वापस कुछ पैसे होते हैं सर, हाँ कमाते हैं ना सर। हम बोले कभी तुम कहाँ पे खर्च करते हो, कभी तुम अपना है ना, तुम अपने रूम भाड़ा देते हो, कभी तुम कोचिंग वाला देते हो, कभी तुम कुछ करते हो, कभी कुछ कुछ करते हो, कभी तुम गर्लफ्रेंड के लिए बर्थडे में केक खरीद लेते हो। हालांकि एक बात बताऊँ, हाँ केक से मुझे एक बात याद आ रहा है, पता है अभी तक अभी अभी के टाइम में पता है लड़कियाँ क्या करते हैं, केक के बाद केक तार बांध लेती है यहाँ पे, या तार, ये भी तार का भी एक फैशन चल गया है, पता नहीं उसको क्या तो बोलते हैं यार, वो तार ही लगता है, ठीक है, ओकरा में एगो फूल उल गोथवा लेती है कहीं से, ठीक है। चलो तो तुम लोग सब में चक्कर मत रहना, मत रहना, सुन लो, ज़्यादा पैसा होगा तो माँ के लिए क्या ले जाना, कुछ काजू किशमिश जो भी मन करे ले जाना। फोन है ना, माँ मा, माँ को फोन लगाओ यार, पूछो कि मम्मी दवाई टाइम से लिए कि तुम नहीं, पापा को फोन लगाओ कि कोई दिक्कत तो नहीं है, तो उसको अच्छा लगेगा। तुम लोग क्या करते हो, तुम लोग पता नहीं सोना जानू लहसुन प्याज किसको किसको रात में फोन करके रात जानू सोना जानू हीरा क्या क्या करते रहते हो यार, क्या मिलेगा उससे यार, कुछ नहीं मिलेगा। याद रखना, फाइनली एक ही बात बोलेगी यार कि अपने माँ बाप के अगेंस्ट में नहीं जा सकती। याद रखना Mithun Sir की बात, अनुभव बता रहे हैं अपना, ठीक। चलो इससे ज़्यादा कुछ नहीं बोलेंगे, तुम समझ गया होगा, ठीक है, तो तुम सुधर जाओगे, ठीक है। चलो क्या बोल रहा है सर, इसको तीन हजार रुपया मिला स्कॉलरशिप के रूप में। हम बोले हाँ कहाँ पे खर्च किया भैया, रुको खर्च करते बता रहे हैं ना तुमको, अगर नहीं दिया रहता तो सौ मान लेना अपने पास, समझा कि नहीं, तुम सौ मान के सवाल बना देना। सुन लो भैया, कहाँ खर्च कियो, तीस परसेंट। सर इसका तीस परसेंट बताए, हम बोले बता देंगे नौ सौ, तो सर फूड पर खर्च किया है कितना, नौ सौ रुपया। बहुत बढ़िया सर, कोमा दिया है, रिमेनिंग वर्ड नहीं लिखा है। पैंतीस परसेंट कहाँ खर्च किया, अरे सर इसका पैंतीस परसेंट पैंतीस गुना तीन एक सौ पाँच मतलब एक हजार पचास रुपया कहाँ किया, फी में खर्च किया। सर एक हजार पचास रुपया कहाँ खर्च किया, फी में। कोमा लगाया सर पच्चीस परसेंट, पच्चीस परसेंट कहाँ खर्च किया, इंटरटेनमेंट। इसका पच्चीस परसेंट मतलब चार से भाग दे दो सर, इंटरटेनमेंट का मतलब ई लिख दे रहा हूं, समझ जाना तुम लोग। सर सात सौ पचास रुपया। और आगे का लाइन थोड़ा जरूर सुन लेना, ये ट्री बना लेना, गलत नहीं करोगे। आगे लिखा इफ इट है ना spends ten percent of the remaining amount in charity. A remaining बोला है ना कि टोटल बोला है, इसका मतलब सुन लो अभी तक जितना है ना देख लो सर, रिमेनिंग कितना वो बताओगे, हाँ ये रिमेनिंग देख लेना बेटा, है ना, यहीं से मत लिपटा दें, यहीं गलत कर जाओगे तुम। सर ये रिमेनिंग कितना बच गया, बोले रुको बता रहा हूं, यहाँ पे देखो एक हजार पचास प्लस साढ़े अठारह सौ, अठारह सौ प्लस नौ सौ सत्ताईस सौ, सर तीन हजार में सत्ताईस सौ खर्च करिए दिया, तो हम बोले रिमेनिंग कितना बचा, अरे सर रिमेनिंग बचा हमारा तीन सौ, और इस तीन सौ में भी दस परसेंट वो चैरिटी को दे दिया। हम बोले लो सर इसका दस परसेंट बताओगे, हम बोले लो बता रहे भैया रुक जाओ, इसका दस परसेंट होता है सर तीस रुपया, तो सर ये तीस रुपया किसको दे दिया, चैरिटी को दे दिया, तो सर इसका बचा कितना होगा, सर आप बोलो, वही बोला सर आप कितना बचा होगा, हम बोले मेरे भाई तीन सौ में तीस ने खर्च किया है, तो अभी दो सौ सत्तर रुपया क्या किया होगा, बचा लिया होगा, तो आंसर क्या हो जाएगा दो सौ सत्तर। कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर डी। बात क्लियर हुआ कि नहीं, इस तरह से उम्मीद करते हैं गाइस क्लियर रहा होगा। अब जल्दी से स्क्रीनशॉट लो, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे।
ये रहा, ठीक है। चलिए एक बहुत ही उम्दा सवाल, खूबसूरत सवाल गाइस, मैं उम्मीद करता हूं इस तरह सवालों को आप पता नहीं किस तरह से करते हो, लेकिन आज आपको नया तरीका सिखाऊंगा। ये रहा आपका नया तरीका। बोला सर एक, एक जो आदमी है ना पचहत्तर परसेंट अपनी इनकम का क्या किया, एक्सपेंड कर दिया, मतलब खर्च कर दिया। मतलब एक आदमी अपनी कमाई का पचहत्तर परसेंट खर्च कर दिया। बोले बढ़िया, इस पर भी सवाल बताए थे इनकम वाला में एक सवाल कराया था ना स्टार्टिंग में, वही सवाल है गाइस, सुन लो। सर तीन चीज होता है सर, एक आदमी का इनकम होता है, हम बोले बहुत बढ़िया गाइस। सर एक उसका खर्च होता है जिसको इंग्लिश में एक्सपेंडिचर बोलते हो, आप लोग हिंदी में लिख लेना भैया, ठीक है। एक होता है सेविंग्स मतलब बचत, ये तीन चीजें होता है। बोला इसी तीन से सवाल बनाऊंगा उम्दा तरीके से। सर कुछ तो दिया ही नहीं, हम बोले अरे काहे की जरूरत है, हम सौ मानेंगे, क्या जरूरत है इसका, क्या जरूरत है बताओ ना, सौ मान लेंगे। सर सौ का पचहत्तर परसेंट कितना होता है? बोले पचहत्तर रुपया होता है। अरे सर सौ में पचहत्तर रुपया खर्च कर दिया तो कितना बचाया होगा? बोले पच्चीस रुपया बचाया होगा मेरे भाई, अब क्या दिक्कत है बोलो, सौ मान करके। अरे percentage का मतलब ही सौ होता है, समझा? ठीक है सर समझ गए। आगे क्या बोला जानता है सर, इसका इनकम यानी कमाई बीस परसेंट से बढ़ा दिया, हिंदी में देख लो, इसकी आय बीस परसेंट से बढ़ गई। हम बोले बढ़ गई, रुक जाओ, पहले सौ कमाता था अब बीस परसेंट बढ़ गया तो सर कितना हो जाएगा? हम बोले एक सौ बीस हो जाएगा मेरे भाई। अब एक सौ बीस रुपया बंदा कमा रहा है, तो जब ज्यादा कमाता है लोग तो खर्चा भी ज्यादा करने लग जाता है। तो वहां पे क्या बोला देख लो, तो अपना एक्सपेंडिचर भी पंद्रह परसेंट से बढ़ा लिया। अच्छा मतलब अब जब पहले से दस, दस परसेंट ज्यादा खर्च, पंद्रह परसेंट ज्यादा खर्च करने लगा। हम बोले ठीक है, यहाँ पे देख लो सर ये पंद्रह परसेंट ज्यादा खर्च करने लगा। हम बोले कोई बच्चा पेन मत चला लेना सर, इसका पंद्रह परसेंट कैसे निकालेंगे? हम बोले बताओ कैसे निकालोगे, यहाँ पे देख लो, बड़ा आसान है, बहुत सिंपल है, ठीक है। तो सर ये पंद्रह परसेंट, ठीक है, हालांकि इसको अगर दस परसेंट कर लोगे तो आंसर आसानी से आ जाएगा, पंद्रह परसेंट का इसका निकालोगे तो पॉइंट में आ जाएगी चीजें, ठीक है। सुन लो, इसको दस परसेंट कर लो, हम बता रहे हैं, इसका कारण बता रहा हूं, डेटा थोड़ा सा ना आसान, पंद्रह परसेंट से भी आंसर आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। इसको दस परसेंट कर लो, मैं बता रहा हूँ, इसका कैलकुलेशन थोड़ा आसान हो जाएगा तुम्हारे लिए, ठीक है। कॉन्सेप्ट सीखना, इसको दस परसेंट कर लो, ठीक है, इसको हिंदी वाले भी दस परसेंट करना, बता रहे कैलकुलेशन कितना आसान हो जाएगा। तो सर रुक जाओ, ऐसा नहीं कि गलत आएगा आंसर, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, कैलकुलेशन थोड़ा सा, ठीक है। सर ये क्या हो जाएगा दस परसेंट, ठीक है, मान लो दस परसेंट। हम बोले सर इसका दस परसेंट कितना होगा? सर इसका दस परसेंट होगा साढ़े सात, कितना होगा मेरे भाई? साढ़े सात। मतलब पहले पचहत्तर रुपया खर्च करता था, अब साढ़े सात रुपया और ज्यादा खर्च कर रहा है। इसका मतलब भाई साढ़े सात रुपया जोड़ दो, हम बोले जोड़ दो तो हो जाएगा एटी टू पॉइंट फाइव रुपया। बात क्लियर हुआ? मतलब सर पहले पचहत्तर खर्च करता था, बेरासी पॉइंट पांच रुपया खर्च करने लगा। हम बोले अब कमाता भी तो ज्यादा है सर, कितना कमा रहा है? एक सौ बीस, तो एक सौ बीस में जब बेरासी पॉइंट पांच खर्च कर रहा है ना भाई, तो कितना बचेगा पता है सर? थर्टी सेवन पॉइंट फाइव रुपया क्या कर रहा है, बचा रहा है। सवाल बोला था इसकी बचत कितने प्रतिशत से बढ़ गई, हम बोले बता देते हैं लोग, पहले तुम कितना बचाता मेरे भाई? सर हम पच्चीस बचाते थे। हम बोले रुको, आज कितना बचा रहे हो? 37.5। सर कितना ज्यादा? सर पहले से साढ़े बारह रुपया ज्यादा बचा रहा हूं। हम बोले साढ़े बारह रुपया का इंक्रीमेंट हुआ किस पे है? सर वो तो 25 पे हुआ है, तो सर नीचे रखेंगे कितना? 25, और कटा देंगे, सब हो गया एक बटे दो। सर हमको percentage चाहिए, भूलिएगा मत। हम बोले 100 से गुना कर दो मेरे भाई, दो से कटा देंगे 50 बार में, मतलब सर ये 50% इसका बचत क्या हो गया मेरे भाई, बढ़ गया। देख लो बात समझ में आया कि नहीं? हाँ सर समझ में आ गया। ये स, ये ओरिजिनल तरीका होता है भैया करने का। एक बात बताऊं क्या, वो टाइम बचा दूं क्या? बचा दूं? देखो लो तुम देखते रहना, ठीक। तुम जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लो, मैं बताता हूं। अरे हम और टाइम बचा सकते हैं तुम्हारा यार, हैं? आओ बताऊं क्या सर, बताओ ना। हम बोले देखना हम इतना से और 10 सेकंड बचा सकते थे। अरे कहाँ चला इधर आओ, हाँ देखो इधर कैसे। हम बोले बस मेरा सोचने का तरीका देखना तुम लोग, ठीक है, मजा आ जाएगा अभी। हम बोले तुम 20% सैलरी बढ़ा दिया ना, हम बोले हाँ। तो भैया इसका 20% का मतलब क्या हुआ? हम बोले इसका मतलब इसका 20 रुपया और ज्यादा कमाने लगा। हम बोले इसका 20% का मतलब 100 का 20% का मतलब पहले की तुलना में बंदा 20% ज्यादा यानी 20 रुपया ज्यादा कमा रहा है। हाँ सर, इसका 10% ज्यादा खर्च कर रहा है, इसका 10% कितना हो गया? साढ़े सात। अब बताओ, अब बताओ, अब बताओ, कोई व्यक्ति 20 रुपया ज्यादा कमा रहा है और वो साढ़े सात रुपया ज्यादा खर्च कर रहा है, मतलब सर पहले की तुलना में कितना ज्यादा बचा रहा है? अरे सर 20 में साढ़े सात घटा दो ना, तो सर साढ़े बारह रुपया ज्यादा बचा रहा है। अब पहले के ए अभी और पहले कितना 25, तो 25 को नीचे रख देना मेरे भाई, एक बटे दो और गुना क्या कर रहे ना 100। देख लिया कैसे निपटा दिए इसको हम लोग, हैं 50%। देख रहे हो कि नहीं? ये तरीका होना चाहिए यार। इससे क्या होगा ना 120 निकालना पड़ा, ना 7.5 इसमें जोड़ना पड़ा, ना 82 पॉइंट घटाना पड़ा, कुछ नहीं करना पड़ा, समझा ये तरीका? जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो भैया, आगे बढ़ रहा हूं मैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे गाइज ये रहा, ठीक। बोला सर एक फैक्ट्री में, देखो फटाफट से, सेशन बहुत लंबा नहीं करूंगा गाइज, बहुत लंबा सेशन नहीं करेंगे, समझिएगा। एक फैक्ट्री में 60% वर्कर 30 से ज्यादा उम्र का है, ठीक है, उसमें से भी 75% लोग जो है सो मेल हैं, ठीक है। और सवाल बोला सर 30 से ज्यादा एज के मेल की संख्या सवाल में दिया हुआ है। हम बोले फैक्ट्री में कितना लोग है तुमको पता है? नहीं सर हमको तो नहीं पता। हम बोले मान लो ना 100, मान लो, मान लो टोटल वर्कर हमारे फैक्ट्री में कितना बाबू 100। सवाल बोला सर इसका 60%, बोले 100 का 60%, हम बोले हाँ। तो भैया सुनो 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 सुनो, सेशन ज्यादा लंबा नहीं करूंगा, ठीक है सर। इसका 60% का मतलब कितना होता है? 60, मतलब ये 60 जो लोग हैं ये 30 प्लस एज के हैं भैया, ठीक है। फैक्ट्री में 60 लोग 100 में से 30 प्लस एज के हैं, मतलब सर उसमें से भी 75% तो मेल है। हम बोले अच्छा रुको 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 सर, इसका 75% मेल है। हम बोले हाँ। तो सर 60 का 75% कितना होगा? हम बोले 3/4 मतलब 45 होगा। मतलब सर 45 लोग मेल, 45 मेल फैक्ट्री में 60 प्लस एज के हैं। सवाल बोला भैया टोटल जो है सो 30 प्लस मेल वर्कर की संख्या 350 है, तो ये 1350 है। हम बोले अच्छा तो हमारा 45 ही, हम तो बोले 45 है, और सवाल बोला नहीं नहीं 1350। हम बोले मेरा 45 का मान ही तुम्हारे 1350 के बराबर होगा, और 45 से कटा दीजिएगा एक का मान हो जाएगा 30, और हमको एक का नहीं फैक्ट्री में टोटल वर्कर चाहिए, हम 100 मानकर बैठे थे, तो दो जीरो इधर चिपका देना मेरे भाई, और दो जीरो तुम 30 पर चिपका दोगे तो हो जाएगा 3000। मतलब सर टोटल फैक्ट्री में वर्कर था कितना, 3000। बात क्लियर हुआ क्या? तो ये रहा एक उम्दा सवाल, जल्दी से आगे स्क्रीनशॉट लीजिए फटाफट से, मैं अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे ला रहा हूं। ये रहा एक जबरदस्त सवाल, मजा आ जाएगा सवाल करके। बस 2-3 मिनट का समय लूंगा गाइस, ज्यादा समय मैं आपसे लेना नहीं चाहूंगा, ठीक है। सर ये फ्रेश फ्रूट्स जानते हो? हम बोले हाँ जानते हैं, जो मार्केट सब्जी खरीद के लाते हैं तो क्या होता है सर, 2-4 दिन के बाद वो सूखने लग जाता है, समझ में आया कि नहीं? उसी पर बात करूँ, मतलब ड्राई फ्रूट्स में कन्वर्ट होने लग जाता है। उसी पर एक उम्दा सवाल है गाइस, मैं इसको लाना ला दिया हूं, बस आपको बनाने का तरीका नया सीखना है, किससे? मुझसे, ठीक है। आओ बोला गाइस फ्रेश फ्रूट्स में क्या था, पानी ज्यादा होता है तो अड़सठ परसेंट पानी है, और जब ड्राई हो जाती है तो बीस परसेंट पानी बचता है। तो सवाल बोला सर अगर 100 केजी मार्केट से खरीद के लाएंगे फ्रेश फ्रूट्स तो सूख कर कितना बचेगा? हम बोले सुन लो सुन लो सर, ये क्या है फ्रेश फ्रूट? हम बोले बढ़िया सर फ्रेश फ्रूट है, गुड। सर इसमें क्या क्या होता है? हम बोले भैया एक पानी होता है और दूसरा क्या होता है, पल्प होता है सर, पल्प होता है, पल्प, गुड। सर इसमें सर अड़सठ परसेंट तो पानी था, हम बोले तो दुनिया का हर एक वस्तु अपना अपना सौ परसेंट होता है, हम बोले हाँ तो सौ में घटा दो, इसका मतलब सर बत्तीस परसेंट क्या है पल्प। अब चाहो तो इसको छोटा कर दूं, हम बोले हाँ छोटा कर दो सर, छोटा करता हूँ सर, चार से घटा दो ना, हम बोले कितना सत्रह चौका अड़सठ और ये कितना चार से होगा आठ, मतलब सर ये फ्रेश फ्रूट का हम यहाँ पे लिख दिया हूँ, फ्रेश फ्रूट्स का ये हमारा हो गया रेशियो। सर रेशियो बना लो, बस रेशियो से सब कुछ खत्म कर दो भाई, भाई बहुत मेहनत किया हो रेशियो में, ठीक। आप सुनो सर, अब ड्राई फ्रूट्स की बारी आ गई, हम बोले आ गया बारी उसकी, हम बोले लो बात कर लो सर। ड्राई फ्रूट्स में क्या हुआ, हम बोले बता रहे हैं क्या हुआ, सुन लो सर। अब पानी तो बीस परसेंट बचा, हम बोले बीस परसेंट अगर पानी बचा मेरे भाई तो अस्सी परसेंट क्या बचा होगा, पल्प बचा होगा, अस्सी परसेंट क्या बचा होगा, पल्प। सर इसका रेशियो बना दूं, हम बोले रेशियो बना लो भैया, आओ सर जीरो से percentage हटा लो और ये दो अनुपात कितना रख दो, बोलो आठ। सर ये और छोटा होगा एक अनुपात चार, हम बोले रुक जाओ मेरा कहानी सुनना ना। हम बोले पूरे प्रोसेस के दौरान एक चीज बताना, सब्जी खरीद के लाते हो, हम बोले हाँ, क्या सूख जाता है सर, पानी सूख जाता है। अरे भैया पल्प थोड़ा सूखता है, पल्प जितना पहले होगा उतना अभी भी होगा, जितना ताजे फल में होगा मेरे भाई उतना सूखे फल में होगा। तो ऐसे सवाल में याद रखिएगा आपको क्या करना है, मेरी बात सुन लो सर, पल्प की संख्या को बराबर करना नहीं, पल्प की अमाउंट को बराबर करना है। यहां पर हमने सुन लो, अगर रेशियो एक अनुपात चार लिखते हो चार को फिर से आठ बनाना पड़ता, इसलिए हमने नहीं बदला। थ्योरी याद रखिए कि इसको बराबर करोगे पल्प को, इसका मतलब सुन लो क्या होता है सर, जब ताजा फल लाते हैं तो सत्रह किलो पानी रहता है तो आठ किलो क्या रहता है पल्प, मतलब सर पच्चीस किलो रहता है। तो अब सुनो अब क्या हो गया, हम बोले सर सत्रह किलो में दो किलो पानी बचा है, अब प्लस आठ किलो पल्प, मतलब सर हो गया कितना दस। देख लो पच्चीस के जी लाओगे मेरे भाई, सूख कर कितना बचेगा दस। सवाल बोला सुन लो कि सर सौ के जी ताजा फल लाएँगे तो मतलब पच्चीस का मान सवाल कितना कितना दे रहा है जानते हो? पच्चीस। हम बोले पच्चीस, सॉरी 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 सर ये तो सौ दे रहा है। हम बोले सुन लो सुन लो, दम तोड़ दिया सवाल ने। सर ये पच्चीस का मान कितना दिया? सौ के जी। हम बोले बाबू ये कितना गुना है? सर ये चार गुना है। तो बाबू ये भी चार गुना कर दो ना, लो सूखा वाला भी चार किलो कर दो, चार गुना, तो सर दस का मान कितना हो जाएगा? चालीस के जी। मतलब बात समझ आया कि नहीं? आंसर क्या हो जाएगा? चालीस किलो। क्यों सर? सौ सौ किलो लाएँगे, सूख कर कितना बचेगा? चालीस kilo. Option number guys B. बात क्लियर हुआ मेरे भाई? चलो जल्दी से फटाफट से स्क्रीनशॉट लीजिएगा, वीडियो बार बार देखिए, समझ नहीं आया उसके बावजूद नहीं आएगा तो कमेंट कर देना, ठीक। चलो अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा, एक बहुत ही उम्दा और ताबड़तोड़ सवाल गाइज, बहुत ही उम्दा सवाल है। फटाफट से देखते हैं क्या करोगे। सर इस तरह सवाल में हम बहुत परेशान रहते हैं। हम बोले आज के बाद वो परेशानी अपने जेब में डाल दो, डिलीट कर दो, ठीक। क्यों सर ये पास फेल बड़ा परेशान करता है। हम बोले हम जो बता रहे हैं मेरे कहानी सुन लो ध्यान से, कोई बुक का सवाल लगा देना, फंसोगे नहीं। सर एक एग्जाम में सत्तर परसेंट बच्चा जो है सो पास कर गया इंग्लिश में, अस्सी परसेंट बच्चा पास कर गया मैथ में, और दस दस परसेंट फेल हो गया दोनों सब्जेक्ट में। और इस तरीके से सर एक सौ चौवालीस कैंडिडेट क्या किया बोलो, पास किया दोनों सब्जेक्ट में, तो टोटल कैंडिडेट कितने होंगे मेरे भाई? सर हम भी कंफ्यूज हो गए। हम बोले कंफ्यूज हो गया, क्या कंफ्यूज हो गया sir? Fail pass fail pass, अब क्या करें? हम बोले सुनो कुछ नहीं करना, पूरा पढ़ना ही मत तुम लोग। क्यों सर क्या करेंगे? हम बोले तुम सिर्फ बोथ सब्जेक्ट को खोजा करो, बोथ सब्जेक्ट खोजा करो मेरे भाई। सर बोथ सब्जेक्ट खोजेंगे तो हम बोले बोथ सब्जेक्ट में अगर बच्चा फेल हो रहा है तो वेन डायग्राम फेल का बनाएँगे और जो जो पास किया उसको फेल करा देंगे। सर अगर बोथ सब्जेक्ट में पास रहेगा तो गाइज वेन डायग्राम पास का बनाएँगे, ठीक है सर। तो वेन डायग्राम दो ये सब्जेक्ट का बन रहा है, देख लो इधर बाबू देख लो किसका बनेगा। हम बोले यहाँ फेल है तो फेल का बनाएँगे और किसका बनाएँगे, चलो सबको फेल कराओ। यहाँ पे सर इंग्लिश है, हम बोले हाँ लो इंग्लिश। सर सत्तर परसेंट बच्चा क्या किया पास, तब फेल कितना करेगा? हम बोले सर तीस परसेंट फेल करेगा, बात खत्म है, ठीक है। आओ सर यहाँ पे कौन सब्जेक्ट था? हम बोले मैथ है। सर मैथ में पास कितना किया? अस्सी परसेंट, फेल कितना किया होगा मेरे भाई? बीस परसेंट। और सर दोनों में बच्चा कितना फेल हुआ है? सर दोनों का मतलब बीच वाला सर दस परसेंट। बाबू सुन लो इंपॉर्टेंट बात, इंपॉर्टेंट, इंग्लिश में फेल करना और केवल इंग्लिश में फेल करना दोनों अलग बात है। सर केवल इंग्लिश फेल का मतलब ये वाला पार्ट जो बच गया, और इंग्लिश का मतलब ये टोटल जिसको बाहर दिखा रहा हूं। सर मैथ्स में फेल करना और ओनली मैथ्स का मतलब क्या होता है? ओनली मैथ्स का मतलब मेरे भाई ये वाला है, ठीक है। चलिए ठीक है सर, आइए कुछ मत करना। सर ये टोटल का मान कितना? तीस, और ये दस घटा दोगे तो मेरे भाई यहाँ पे कितना बचेगा? सर यहाँ बचेगा बीस। इसको अलग पेन से नहीं होगा दिखा देता हूँ, चलो यहाँ पे समझो इस बात को, समझो, अलग कलर ले लेता हूँ। टोटल तीस में दस जगह क्या बच गया? बीस परसेंट। सर टोटल हो गया बीस, ये दस गया, ये कितना बच गया? दस परसेंट। हम बोले तीनों को जोड़ दो, तीनों को जोड़ो सर, ये बीस परसेंट प्लस दस परसेंट प्लस गाइस कितना? दस परसेंट, दस परसेंट। हम बोले टोटल बच्चा कितना पास हो गया बताओ? चालीस परसेंट। हम बोले सुन लो सर, ये दोनों सब्जेक्ट में पास हो गया बच्चा कितना? चालीस परसेंट, ठीक है हुआ। हम बोले हाँ सर दोनों। सवाल बोला मेरे भाई टोटल चालीस परसेंट नहीं है सर। हम बोले कितना है?
सर टोटल बताऊं, हम बोले क्या है सर, टोटल तो एक सौ चौवालीस है। हम बोले सुन लो तब, लो यहाँ पर देखना, इसका मतलब सुन लो, इसका मतलब, इसका मतलब समझो सर, ये चालीस परसेंट का ही मान जो है सो आपको कितना दिया है बताओगे सर, एक सौ चौवालीस दिया है। तो क्या करें सर, हमको सौ परसेंट का मान चाहिए क्योंकि टोटल स्टूडेंट कितना है सौ। तो यहाँ से जल्दी से इसको करो, रफ करो, इसको मैं स्क्रीन शॉट लो, फटाफट से रफ कर रहा हूँ, ठीक है। बस हम इतना याद कर लिए क्या कि सर चालीस का मान जो है सो कितना एक सौ चौवालीस है सर, तो यहाँ से एक का मान कितना निकलेगा, हम बोले एक सौ चौवालीस बटे चालीस। सर हमको एक का नहीं, हमको सौ का मान चाहिए, टोटल अपने आप में सौ होता है, तो सर एक सौ चौवालीस बटे कितना हो जाएगा चालीस, और गुने क्या होगा मेरे भाई सौ होगा। बीस से कराओ पाँच बार में, बीस से करा दो दो बार में, दो से कराओ कितना सेवेंटी टू बार में, और सेवेंटी टू गुने कितना हो गया पाँच, मतलब कितना हो जाएगा कितना हो जाएगा पाँच दूनी दस, क्या क्या कुछ गलत हो रहा है क्या, हम्म, बीस दूनी चालीस, बहत्तर, बहत्तर पंचे तीन सौ साठ, आंसर क्यों नहीं आ रहा है, क्या पूछा था, रुक जाओ, अच्छा रुको, total number of candidate was, ठीक तो सौ होता है यार, हैं ऑप्शन बदलना भूल गया था क्या, रुक जाओ, क्योंकि यहाँ पे हो जाएगा वही आंसर, तो बहत्तर गुने कितना हो जाएगा पाँच, मतलब कितना तीन सौ साठ। ऑप्शन मुझे लगता है हमने गलत सेट कर दिया, ठीक है, ऑप्शन यही होगा, देख लेना, ठीक है, क्योंकि लास्ट में बोला था ना कि एक सौ चौवालीस बच्चा दोनों सब्जेक्ट में पास हो रहा है, ठीक है, और दोनों सब्जेक्ट में गाइस पास हमारा, एक मिनट रुक जाओ, ठीक है, हम्म एक मिनट रुक जाओ, ध्यान सुनना, तीनों जोड़ लिया था वहां पे, रुक जाओ फिर से, ठीक, आओ ध्यान समझिएगा। आइए एक और सवाल गाइस, बहुत उम्दा सवाल है, देखते हैं क्या करते हैं सवाल के लिए हम लोग फटाफट से आइए बात कर लेते हैं, ठीक है। सर दो सब्जेक्ट बोला तो समझिएगा इस तरह सवाल बैन कर, देखिए इस तरह सवालों गाइस एक ही तरह से काम करिएगा, क्या बताऊं क्या, हम बोले हाँ सर बताइए ना, हम बोले सुनो क्या करना है, बहुत आसान सवाल है। बोले सर ये सत्तर परसेंट बच्चा क्या हुआ सर पास किया किसमें, इंग्लिश में, अस्सी परसेंट सॉरी अस्सी परसेंट बच्चा मैथ्स में पास किया, और सर दो दस परसेंट बच्चा दोनों सब्जेक्ट में पास किया। और सर अगर दोनों सब्जेक्ट में अगर एक सौ चौवालीस बच्चा पास करा तो टोटल जो है सो बच्चे थे कितने। हम बोले इस तरह सवाल में गाइस पास फेल पास फेल कहानी से डरिएगा मत, पूरे सवाल में आप एक जगह अटैक करो, क्या सर ये बोथ सब्जेक्ट पे अटैक करो ना, हम बोले हाँ हो गया, हम बोले हाँ। अगर बोथ सब्जेक्ट में गाइस अगर फेल का डेटा दिया मतलब वेन डायग्राम फेल का बनेगा, अगर बोथ सब्जेक्ट में गाइस पास का डेटा दिया मतलब वेन डायग्राम पास का बनेगा, सर पास का, हम बोले हाँ ठीक है। देखो दो सब्जेक्ट का वेन डायग्राम बना के दिखा रहा हूं, फटाफट देख लीजिए बाबू क्या हो जाएगा इंग्लिश। अब सर जो जो बच्चा पास कर रहा था सबको फेल करा दो, क्यों सर वेन डायग्राम किसका बनेगा, हम बोले फेल का बनेगा जब बोथ सब्जेक्ट फेल का है तो। सर इंग्लिश में कितना बच्चा पास करा सत्तर परसेंट, फेल कितना करता होगा तीस परसेंट, तो यहाँ पे लिख दो तीस परसेंट। सर ये मैथ्स है, सर मैथ्स में अस्सी परसेंट बच्चा पास करता था, बोले फेल कितना करता होगा बीस परसेंट, समझिए ध्यान से। सर दोनों सब्जेक्ट दोनों का जगह ये है तो सर दोनों जगह कितना दस परसेंट लिख देना, ठीक है। अब मेरी बात समझो, जो बात कर रहा हूं ना ध्यान सुनिएगा।
फेल इन इंग्लिश और फेल इन ओनली इंग्लिश में बहुत अंतर है। सर फेल इन इंग्लिश का मतलब ये टोटल और ओनली का मतलब हो गया है सिर्फ ये वाला, ये वाला पोर्शन, ये वाला। तो सर टोटल दिया हुआ समझ, इसलिए ये तीस को हम भीतर नहीं लिखे, कई बच्चा तो लिख देगा अरे भैया इस टोटल का मान ये तीस है, तो तीस में से दस जाएगा कितना बचेगा सर, यहाँ बचेगा बीस परसेंट, समझिएगा। सर टोटल का मान बीस है, ये दस घटा दो, क्या बचेगा दस परसेंट। सर ये तीनों को जोड़ करके सौ में घटा देना, सर तीनों को जोड़ दूं बीस और दस, तीस और तीस कितना हो गया दस, चालीस, चालीस परसेंट बच्चा क्या हो रहा है, रुको दोनों में फेल हो रहा है, टोटल जो है चालीस परसेंट फेल हो रहा है। हम बोले सर फेल नहीं चाहिए हमको, हम बोले दोनों में पास चाहिए। हम बोले अच्छा पास चाहिए, रुको पास इन बोथ सब्जेक्ट, ठीक है पास इन बोथ सब्जेक्ट क्या होगा सर, रुक जाइए। हम बोले कुछ नहीं, सौ में से चालीस घटा देना, क्या बचेगा साठ परसेंट। सर सर दोनों परसेंट दोनों सब्जेक्ट हमारे आंसर से कितना पास हो रहा है सर बताओगे? हम बोले साठ परसेंट है, ठीक। चलो अब साठ का मान रुको, सवाल एक सौ चौवालीस दिया, देख लो, हम यहाँ से जल्दी से इसको लो, लो स्क्रीनशॉट लो, हटा रहे हैं, ठीक है। चलिए ध्यान सुनिएगा, ध्यान सुनिए मेरे दोस्त, साठ का मान सवाल कितना दिया बताओगे सर एक सौ चौवालीस। हम बोले रुको, एक का मान बताओ बाबू कितना होगा, एक सौ चौवालीस डिवाइड बाई बाबू साठ। सर हमको सौ का मान चाहिए, हम बोले रो सौ का मान लिख देता हूं यहाँ पे, एक सौ चौवालीस डिवाइड बाई साठ और गुना बाबू कितना सौ। सर कटाओ, हम बोले रुको बीस से पांच बार में, बीस से गाइस तीन बार में, सर तीन से कटेगा, हम बोले रुको तीन चौका बारह है, तीन अट्ठी चौबीस और अड़तीस गुने पाँच कितना होता है बोलो सर, आठ पंचे चालीस का जीरो, ठीक है, कैरी कितना चार, पाँच तिया पंद्रह, अरे तीन से कटा रहा हूँ ना, हाँ तीन चौका, अच्छा तीन, सॉरी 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 ये कट जाएगा, रुक जाओ रुक जाओ गाइस, यहाँ पे ध्यान सुनिएगा, यहाँ से सुनिएगा, यहाँ से ध्यान सुनिए, कटा रहा हूँ, ठीक है सर, ये तीन से कराओ, तीन चौका बारह और बचेगा चौबीस, तीन अट्ठी चौबीस, सर अड़तालीस गुने कितना पाँच, तो अड़तालीस गुने पाँच देख लो, और पंचे चालीस का जीरो कैरी चार, चार पंचे बीस और चार कितना हो जाएगा बोलो, है ना चौबीस, तो सर दो सौ चालीस देख लो आंसर। तो टोटल जो स्टूडेंट होंगे गाइस कितना रहे होंगे दो सौ चालीस। बात क्लियर हुआ कि नहीं? ठीक है सर, अगला सवाल सर, एक और सवाल है, उम्दा सवाल है, आखिरी सवाल है गाइस, देखते हैं क्या है, बहुत ही है ना इलेक्शन पे सवाल है गाइस, बहुत सिंपल सवाल है। और आगे हम लोग क्या करते हैं इस सेशन को यहीं पे गाइस फिनिश करना चाहूंगा, ठीक है। देखिएगा सर, एक इलेक्शन में दो कैंडिडेट क्या किया गाइस, पार्टिसिपेट किया एक चुनाव में, समझिएगा चुनाव में क्या होता है समझिएगा सर, जो आपके नगर निगम या पंचायत में जो टोटल एक लिस्ट जारी करते हैं उसको हम लोग बोलते हैं टोटल वोटर लिस्ट, समझा कि नहीं, वोटर लिस्ट या वोटिंग लिस्ट। उसमें से जितने लोग का नाम आया वो तो वोट देने जाएगा नहीं, तो तीन बात समझिएगा सर, वो जो लिस्ट हुआ था ना उसको बोलते हैं हम लोग वोटिंग लिस्ट, समझिएगा, ठीक है, वोटिंग लिस्ट। अब जिस जो लगी मान लो इंडिया से बाहर रह रहा है, विदेश रह रहा है, वोट देने जाएगा, हम वोट देने जाएंगे नहीं, जितने लोग देने आया वोट उसको बोलते हैं हम लोग कास्टेड वोट, समझिएगा, कास्टेड वोट्स, ठीक है। जितने लोग वोट दिया क्या सब सही हो गया, कोई दो तीन बार दबा दिया, कड़कड़वा के दबा दिया सब, ठीक है, तो क्या होगा वो, तो सर वो जो वोट दबा दिया खत्म। अब बोलते हैं सर एक होता है वैलिड वोट, क्या होता है मेरे दोस्त, वैलिड वोट्स। और याद रखिएगा चुनाव में हार जीत का फैसला कौन करता है सर, वैलिड वोट करती है।
याद रखिएगा। क्या बोला सर? 20 परसेंट वोट डिक्लेयर इनवैलिड, मतलब सुन लो, इसका मतलब 100 लोगों का नाम आया होगा, 100 का 100 लोग वोट दे दिया होगा, लेकिन 20 परसेंट वोट डिक्लेयर हो गया इनवैलिड, मतलब वैलिड वोट कितना रहा होगा मेरे भाई? 80। अब बोला सर विनिंग कैंडिडेट, सर यही वोट बटेगा किसमें? सर विनर और लूजर के बीच में। सर विनर कितना लाया? 70 परसेंट, ठीक है भैया, सर विनर लाया 70 परसेंट, हम बोले हाँ सर लो 70 परसेंट, या तो डायरेक्ट इसका 70 परसेंट छप्पन लिख सकता है, तो भैया स्वाभाविक है लूजर को कितना मिला होगा? 30 परसेंट मिला होगा, है ना? बोलो भैया 70 तो वो 30। बोला सर ये तो भैया जो विनर है ना वो छियानवे वोट से जीत, छियानवे सौ वोट से जीत गया। हम बोले रुको, हमारे हिसाब से ये विनर लूजर से कितना परसेंट ज्यादा जीता सर? ये चालीस परसेंट ज्यादा लाके जीत गया है। हम बोले किसका चालीस परसेंट मेरे भाई? सर ये अस्सी का। हम बोले रुक जाओ, तो ये अस्सी का चालीस परसेंट का मान ही तो है भैया कितना? छियानवे सौ। देख लो, हम भी तो वही बात बोल रहे हैं कि सर अस्सी का चालीस परसेंट जीत गया, तो सर ये जीरो जीरो कैंसिल हो जाएगा। हम बोले हाँ, तो ये बत्तीस का मान कितना होगा मेरे भाई? छियानवे सौ। सर बत्तीस से कटा दो ना सर, कितना बार में? तीस बार में, ठीक है, बत्तीस तीन छियानवे, तीन सौ बार में, ठीक है। तो सर यहाँ से एक का मान कितना हो जाएगा? तीन सौ। और बड़ा सर वोटर लिस्ट कितना होगा? तो वोटर लिस्ट हम लोग सौ माने थे, तो दो जीरो बाबू इधर चिपका देना और दो जीरो इधर चिपका देना तीन सौ पर, तो हो जाएगा तीस हजार। मतलब वोटर लिस्ट कितना था गाइस? तीस हजार। कौन सा ऑप्शन है गाइस? देख लो ऑप्शन नंबर फर्स्ट। तो उम्मीद करते हैं गाइस ये उम्दा सेशन रहा था, इसको उम्मीद करते हैं आप लोग क्लियर रहा होगा, ठीक है। तो कोई हर एक बच्चे को क्लियर रहा होगा गाइस, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं रहा। और आज के सेशन के लिए गाइस तहे दिल से आप लोगों को थैंक यू, ठीक है। उम्मीद करते हैं मजे ले होंगे आप लोग, बहुत अच्छा लगा होगा गाइस, ठीक है। और अगर अच्छा लगा सेशन कमेंट जरूर करना, ताकि अगले वीडियो में फिर जान जी लगा दूंगा आपके सिलेक्शन के लिए, ठीक है। तब तक के लिए गाइस जय हिंद जय भारत।